नमस्ते दोस्तों दोस्तों प्रस्तुत है झूठा सच उपन्यास का देश का भविष्य में भाग नंबर दो। पुरी ने नैनीताल से चलने से पूर्व पत्रों में पढ़ा था कि पाकिस्तान की सरकार हिंदुओं को लाहौर से निकाल रही थी। वह तुरंत अपने परिवार की सहायता के लिए चल पड़ा था। उस अवस्था में कनक ने उसे रोकना उचित न समझा था। कलेजे पर पत्थर रखकर वह चुप रह गई थी। कनक ने पुरी को जाने से तो ना रोका, परंतु उसके जाने के दूसरे दिन से ही वह पुरी के संकट में परिस्थिति में चले जाने के कारण घोर चिंता में डूब गई। पुरी का समाचार जान सकने के लिए कनक का रोम रोम छटपटाता रहता। लाइब्रेरी में जितने भी अखबार मिलते, उत्सुक आंखों से सभी को ध्यान से देख जाती। पंजाब के समाचारों के लिए खास स्थान न्यू क्लब था। वहाँ पंजाब से नित्य नए पंजाबी लोग आते रहते थे। चौदह अगस्त की संध्या के डिनर के बाद पुरी बीस तारीख तक नैनीताल में था। उन दिनों कनक संध्या समय क्लब नहीं जाना चाहती थी। कोई क्लब चलने के लिए कह ना दे, इसलिए छः बजे से भी कुछ पहले ही बंगले से निकल जाती थी। तेईस अगस्त की संध्या कनक पंजाब के कुछ समाचार जान सकने की व्याकुलता में स्वयं ही नैयर के साथ क्लब चली गई। पहली नज़र में सप्ताह भर पहले की हालत से अंतर दिखाई न दिया, परंतु शीघ्र ही जान लिया पंजाबियों की संख्या अधिक हो गई थी। कुछ पंजाबी स्थानीय लोगों के साथ ब्रिज, रम्मी, फ्लैश खेल रहे थे। कुछ दूसरों के साथ बात करते हुए चाय, कॉफ़ी, विस्की, बियर पी रहे थे, परंतु अधिकांश पंजाबियों के व्यवहार में उत्तेजना और क्रोध पूर्वापेक्षा अधिक था। वे लाउंज में जमा हो गए थे। नए आए लोग मौत के पंजे से निकल आने के अपने साहस का बखान कर रहे थे। एक जवान आदमी अपनी ससुराल की सहायता के लिए रावलपिंडी जाकर लौटा था और आप बीती सुना रहा था। रेल या सड़क से जाना संभव नहीं था। वह अमृतसर से हवाई जहाज़ में गया था। रावलपिंडी में सुरक्षा के लिए पुलिस साथ लिए बिना घूमना फिरना संभव नहीं था। पूर्वी पंजाब में खूब बदला लिया जाने की भी चर्चा हो रही थी। उनतीस अगस्त को लुधियाना के समीप पंजाब मेल के कत्ले आम, फिरोजपुर और अमृतसर में पाकिस्तान को जाती पूरी गाड़ियों को समाप्त कर देने और उससे भी भयंकर कांडों की चर्चा गर्व से की जा रही थी।
कनकपुरी की यात्रा की परिस्थितियों का आभास पाकर सिहर सिहर उठती थी। पंजाबी बेघर बार हो जाने की उत्तेजना और शोभ में थे। वे स्थानीय लोगों की तुलना में अपने आप को साहसी, शहीद और ऊँचे स्तर का दिखाने के लिए दूसरों की उपस्थिति में बेपरवाही से बहुत ऊँचा बोलते थे। जुए में अपनी समृद्धि और बेपरवाही के अहंकार में दूसरों से बढ़कर दांव लगा देते थे और दूसरों की अपेक्षा अधिक शराब पी रहे थे। सभी आदमी पाँच, दस, बीस लाख की हानि की बात कर रहे थे। कनक ने इतने लाखों की बातें लाहौर में कम ही सुनी थी। नैयर के समीप खड़ा एक जवान साधारण पुराना सा सूट पहने था। जवान की आँखें लाल और चेहरे पर शोभ के भारीपन की छाया थी। वह ऊँचे क्रुद्ध स्वर में अपने पूरे परिवार के मारे जाने और कई लाख की संपत्ति के बर्बाद हो जाने की बात कह रहा था। कनक सामने सोफा पर दूसरी दो स्त्रियों के साथ बैठी ध्यान से उसकी बात सुन रही थी। उसके दुख और संकट के प्रति कनक का मन समवेदना से द्रवित हो रहा था। जवान ने आत्मीयता से नैयर के कंधे पर हाथ रखकर कहा, एक विस्की लो ना, मानो अवसाद और थकान भुला देना चाहता हो। नैयर ने स्वीकार कर लिया। जवान ने बैरे को पुकार कर विस्की मंगवाई। वह विस्की का गिलास लेकर फिर अपनी रोमांचक कथा सुनाने लगा। नैयर और दूसरे लोग सहानुभूति से सुन रहे थे। जवान सभी ओर देखकर सभी को संबोधन करके बात कर रहा था। कनक भी दूसरे लोगों की तरह उसकी ओर टकटकी लगाई थी। दो तीन बार आँखें मिल जाने पर जवान का आँखें गड़ा देना उसे अच्छा ना लगा। कनक आँखें बचाए रही। नैयर ने तीन ही घूंट पिए थे कि जवान का गिलास समाप्त हो गया। उसने नैयर से और लेने का आग्रह किया। मेरे पास अभी है, you go ahead, Nayyar ने कह दिया। जवान ने एक पैग और मंगा लिया। नैयर का गिलास समाप्त होने से पहले ही जवान का गिलास समाप्त हो गया। जवान ने फिर नैयर से आग्रह किया, मेरा साथ दो, एक और ज़रूर लेना होगा। नैयर ने उसके आग्रह से गिलास समाप्त करके आधा पैग लेना स्वीकार कर लिया। नौजवान चौथा पैग पीता हुआ अपनी कथा छोड़कर भारत सरकार और यूपी सरकार के प्रति क्रोध प्रकट करने लगा। यहाँ मुसलमानों पर आक्रमण करने वालों पर गोलियाँ चलाई जा रही हैं। उसने गांधी जी और पंडित नेहरू के प्रति असंतोष प्रकट किया। अपना गिलास समाप्त कर उसने नैयर को बहुत आत्मीयता से बाह में दबाकर एक और पैग लेने का आग्रह किया। नैयर ने क्षमा मांग ली, परंतु जवान ने अपने लिए एक और पैग मंगा लिया।
कनक को ऐसे आदमी से नैयर की आत्मीयता बुरी लग रही थी। लाहौर में उसने ऐसी उच्छृंखलता और शराब का निसंकोच व्यवहार नहीं देखा था। जवान की आंखें मिलाने से आग्रह से खिन्न होकर वह सोफा पर करवट लेकर दूसरे लोगों की बातें सुनने लगी थी। सभी पंजाबियों का तगाजा था। भारत के सभी प्रदेशों, मुंबई, मद्रास, बंगाल, यूपी, सभी स्थानों से मुसलमानों को निकाल दिया जाना चाहिए। सब मुसलमानों की ज़मीन, जायदाद, कारोबार पर पंजाब से आए लोगों का अधिकार होना चाहिए, या फिर उन्हें मौका दिया जाए, हमारा जो नुकसान हुआ है हम भी तो उसे पूरा कर सकें। एक पंजाबी ने ही आपत्ति की, यह कैसे हो सकता है? ला और आर्डर भी तो कोई चीज़ है। यहाँ मुसलमान हैं ही कितने? अरे कितने भी हों, हम लुटे हैं तो हमें भी तो मौका मिलना चाहिए। हमारा माल क्या हरम का था? कोई क्रोध में बोल उठा। साढ़े दस बज चुके थे। कनक चलने के लिए नैयर को कई बार संकेत कर चुकी थी। नैयर ने समीप खड़े जवान की ओर विदाई के लिए हाथ बढ़ाकर कहा, अच्छा अब इजाज़त दीजिए, चलूँगा। जा रहे हैं? मुझे भी तो देर हो गई है, फिर मिलेंगे। यह बिल आप दे दीजिए, ख्याल ना करें। नैयर ने विस्मय से जवान की ओर देखा, लेकिन नौजवान ने ऊंचे स्वर में ग्लानि प्रकट की, बादशाह हो, क्या बात करते हो? यहाँ लाखों की चोट खाकर उफ नहीं की, आठ दस रुपए की बात क्या होती है? वह दूसरे कमरे की ओर चल दिया। नैयर विस्मित रह गया, पर जवान से सहानुभूति रखने वाले इतने लोगों के सामने वह क्या कहता। उसने मुस्कुराकर बिल पर हस्ताक्षर कर दिए। क्लब से बाहर निकलते ही कनक झुंझलाई, यह कैसे दोस्त बना लिए हैं आपने? दोस्त? आज पहली बार देखा है उसे। जाने किसका अतिथि बनकर आया था, पर मैं क्या करता? मुझे तो खल गया। लोग पागल क्या, गुंडे बनते जा रहे हैं। पूरा सप्ताह बीत जाने पर भी कनक को पुरी का पत्र ना मिला। उसे भरोसा था पुरी जहाँ भी जैसी भी स्थिति में होगा समाचार तो देगा ही। क्या नहीं जानते मैं कितनी चिंतित रहूंगी। कनक भयंकर आशंकाओं और शोभ में स्वयं अपने ऊपर झुंझला उठी। उन्हें जाने ही क्यों दिया? जाने देना था तो हवाई जहाज से जाने का प्रबंध करके जाने देती। मैं साथ ही क्यों नहीं चली गई? संकट का सामना दोनों साथ साथ करते, वैसी स्थिति आ जाने पर एक साथ। कनक बचपन से जिस प्रकार सोचती आई थी, पिता ने उसे जिस प्रकार सोचने के लिए प्रोत्साहित किया था, वह अपने और पुरुषों के सामर्थ्य में शारीरिक बल के अतिरिक्त दूसरा कोई अंतर स्वीकार करने के लिए तैयार न थी। परंतु सब ओर से जैसी परिस्थितियां सुनाई पड़ रही थी, उसमें लड़की और स्त्री होना सबसे बड़ी आपत्ति थी।
कनक पुरी के संबंध में अपनी भावना के प्रति नैयर का विरोध जानती थी, परंतु पुरी का पता लगा सकने की संभावना के विषय में उससे बात करने के लिए विवश हो गई। नैयर स्वयं भयंकर चिंता में फंसकर विक्षिप्त हो रहा था। वह लाहौर से केवल दो हज़ार रुपये कैश लेकर आया था। उसे चेक के व्यवहार का अभ्यास था। जुलाई के पहले सप्ताह में नैनीताल आकर विमल विला का किराया उसने चेक से ही दिया था। जिन दुकानों से सौदा उधार आता था, उन्हें जुलाई के अंत में चेक दे दिए थे। आठ नौ अगस्त को उसने लाहौर में बैंक को एक हज़ार रुपये का ड्राफ्ट इलाहाबाद बैंक या इंपीरियल बैंक की नैनीताल शाखा के नाम भेज देने के लिए लिखा था। उस पत्र का कोई उत्तर ही नहीं आया था। तार देने पर भी कोई उत्तर नहीं आया। नैयर का अनुमान था कि पंद्रह अगस्त के बाद तूफान शांत होने पर बैंक रुपया भेज देगा। देर सवेर का ही प्रश्न है, परंतु अगस्त के अंतिम सप्ताह में सुना कि बैंकों के भारत से पाकिस्तान और पाकिस्तान से भारत रुपया भेजने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है तो नैयर घबरा गया। दो सालियों, अपने और बहनोई के परिवारों का खर्चा भी सिर पर था। वह मन ही मन पछता रहा था। पंडित जी के सुझाव पर उसने अपना हिसाब लाहौर से बदलवा क्यों नहीं लिया था? लाहौर जाकर बैंक के लाकर से अपने कागज और जेवर क्यों नहीं ले आया था? लाहौर न लौट सकने पर जीविका का क्या उपाय होगा? वह कनक की बात क्या सुनता और क्या उपाय बताता? कांता चिंता में बिल्कुल ही सुन्न हो रही थी। उसे सब दोष अपना ही जान पड़ रहा था। खर्च तो उसे ही चलाना था। क्या सहसा जब इज्जत मिट्टी में मिलकर घर भर को भूखा मरते देखेगी? ऐसी अवस्था में पिताजी को भी क्या लिख सकती थी? उन्होंने स्वयं किसी तरह भागकर दिल्ली में शरण ली थी। वहाँ तीन सप्ताह में मकान का भी प्रबंध नहीं कर पाए थे। नैयर ने उन्हें नैनीताल आ जाने के लिए लिख दिया था, परंतु वे बोझ बनने के संकोच में नहीं आए। कांता सब कुछ जानकर भी नैयर की तरह प्रकट में निश्चिंत नहीं बनी रह सकी। अपने आर्थिक संकट को वह ननंद और बहनोई के सामने प्रकट नहीं करना चाहती थी, परंतु संकट का उपाय कैसे न करती। रसोई में घी की मात्रा घट गई। दो तरकारी, मांस और दाल के स्थान पर एक तरकारी और दाल बनने लगी। अपनी लड़की के अतिरिक्त ननंद के भी तीन बच्चे थे। ननंद के बच्चों की आयु छः, आठ और ग्यारह थी। कांता चार सेर दूध के बजाय डेढ़ सेर ही लेने लगी। संकट में आत्मरक्षा के उपायों का प्रभाव उल्टा ही हुआ। आर्थिक दबाव से एक दिन विस्फोट हो ही गया।
कांता की ननंद की सास ने घर का खर्च घटाने के प्रयत्न में अपना अपमान समझ लिया। उन्हें बचपन से रात सोते समय एक गिलास दूध और सुबह एक गिलास निर्जल दही का मट्ठा पीने का अभ्यास था। इसके बिना उन्हें खुश्की और कब्ज की शिकायत हो जाती थी। सिर घूमने लगता था। उन्होंने क्रोध में कह दिया, अगर ऐसी ही कंगाली बरस गई है तो हम अपने लिए डेढ़ सेर दूध अलग मंगा लिया करेंगे। हम घर पर दो भैंसें बंधी छोड़कर आए हैं। नैयर को विस्मय से आघात लगा कि उसकी बहन सुभद्रा भी उसकी कठिनाई न समझकर अपनी सास की अनुचित शिकायत का साथ दे रही थी। सुभद्रा ने विचित्र बात उखाड़ी, हम आए तो रोज दूसरे दिन आड़ू खुरमानी आते थे। हमारे बच्चों का इतना बोझ हो गया कि फल लेने बंद कर दिए। अब रोटी भी भारी हो रही है कि दोनों जून दाल से निगलें। खुद तो तीनों बहनें घूमने फिरने वाली हैं, बाजार में होटलों में चर आती हैं। सब किफ़ायत हमारे लिए ही है। कोई दूसरी जगह मिल गई होती तो हम क्यों बोझ बनते। हम इतने भारी हो रहे हैं, बरामदे में अंगीठी रखकर अपने बच्चों के लिए चार रोटियाँ सेक लिया करेंगे। वह अपमान से रोने लगी। सुभद्रा की ननंद स्वर्णा भी अपनी भौजाई के प्रति होते अन्याय के विरुद्ध भौजाई के पक्ष में बोले बिना न रह सकी। हमारा दुर्भाग्य है कि हमारा बोझ खामुखा इन लोगों पर पड़ गया। हम तो अपने भाई के यहाँ आए थे। हमारे भाई का घर होता और हमारे साथ ऐसी ही होती तो एक घूंट पानी भी उस घर में नहीं पीते। हमारे भाग्य फूट गए। लाखों की संपत्ति छोड़कर दूसरों की रोटी के मोहताज हो रहे हैं। इनके फैशन तो देखो, सब कुछ फैशनों में उड़ जाता है। मुंह पर पाउडर क्रीम जरूर चाहिए, चाहे पेट में चूहे कूदते रहें। सुभद्रा की सास समधी के घर आकर अपमान पाने की शिकायत में रोने लगी। नैयर की माँ बोले बिना न रह सकी। कनक और कंचन समझाने बुझाने का यत्न करने लगी तो सुभद्रा और स्वर्णा दोनों उन पर बरस पड़ी। तुम आवारा सांडनिया यहाँ किस लिए आकर मरी हुई हो? तुम्हारे लिए न अपने बाप के घर जगह, न कभी तुम्हें ससुराल मिलेंगे। विमल विला का संतुष्ट अभिजात वातावरण सहसा भयंकर महाभारत में बदल गया। ऊपर, नीचे और समीप के बंगलों के लोग बरामदों की ओर खिड़कियों में खड़े होकर शोर का कारण जानने के लिए झांकने लगे। नैयर का बहनोई रामप्रकाश ये स्थिति देखकर चुपचाप बाहर चला गया। कनक और कंचन गालियां सुनकर क्रोध में अपना सामान समेटने लगी। नैयर ने उन्हें बुलाकर कड़े स्वर में डांटा, यही तुम दोनों की अक्ल है? तुम भी मूर्खों की तरह व्यवहार करोगी? मेरे संकट में यही तुम्हारी सहायता और सहानुभूति है। दोनों बहनें एक और जा मुंह छिपाकर रोने लगी।
नैयर ने कांता को भी डांटा, क्या पागलपन करती हो? स्वयं तुमने ही तो उन्हें बुलाया था। कांता रो पड़ी, ट्रंक खोलकर देख लो, कुछ सवा छः सौ रुपया रह गया है। मैं कहती हूँ, पिताजी के आने तक किसी तरह निभ जाए। तुम कहो तो मैं सप्ताह भर में फूंक दूँ। इसके बाद हम लोग खुश्क रोटी या आधे पेट खाएँगे तो वह लोग क्या कहेंगे? यह लोग दूध के कुल्ले करना चाहें या परोठे के बिना ग्रास इनके गले से नहीं उतरते तो इन्हें अलग ही बना लेने दो। हमारी कंगाली से ये लोग क्यों दुखी हों? हमें आधी रोटी भी न मिलेगी तो भी मैं इनसे न मांगूँगी। पंद्रह दिन पहले सुभद्रा को भौजाई से इतना प्यार था कि उसके साथ बाजार जाने पर कांता कुछ भी खरीदने से झिझकती थी। कांता कुछ भी पसंद कर लेती तो सुभद्रा तुरंत दाम चुका देने के लिए अपने हाथ में लिए रेशमी रुमाल की गांठ खोलने लगती थी। कांता उसे कठिनाई से रोक पाती थी। कांता के साथ एक थाली में खाए बिना उसका मन न भरता था। नैयर शोभ में गहरे सांस लेकर सोच रहा था, हाथ में पैसा कम हो जाना मेरा कितना बड़ा दोष हो गया। विमल विला में कलह का भयंकर कोलाहल मच जाने के बाद सन्नाटा छा गया। केवल नानो या सुभद्रा का छोटा लड़का धम्मी ही समझ न होने के कारण चिल्लाकर पुकार लेते या हंस देते थे। सिर पर संकट के विचार से और नैयर से इतनी आत्मीयता के अधिकार की डांट सुनकर कनक के मन से जीजाजी के प्रति सब विरोध सहसा धुल गया। नैयर को गुमसुम अकेले बैठे देखकर वह उसके समीप चली गई और पुराने ढंग से जीआई संबोधन कर पूछा, क्या सोच रहे हैं? कनक ने दो मास पूर्व पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी अवस्थी जी द्वारा दिए आश्वासन की याद दिला अनुमति चाहिए कि नौकरी के लिए पत्र लिखे, उससे कुछ तो सहायता मिलेगी। नैयर भरा बैठा था। उसने सीधे ही प्रश्न कर दिया, पूरी लखनऊ में है? कनक ने जीजा की आँखों में सीधे देखकर उत्तर दिया, जी आई, आपसे तो कभी झूठ नहीं बोला। उसके साथ जाऊँगी भी तो आप लोगों से कहकर ही जाऊँगी। वे तो लाहौर जाने के विचार से गए थे, चौबीस दिन हो गए, एक भी पत्र नहीं आया। कनक ने मुँह फेर लिया, उसकी आँखें छलक आई थी। नैयर सहानुभूति में चुप हो गया। फिर अंग्रेजी में बोला, माफ़ करना, मुझे क्या आपत्ति हो सकती है, परंतु पिताजी भी दो चार दिन में आ ही जाएँगे। सप्ताह भर से उनका भी पत्र नहीं आया, शायद आ जाए। उस दिन दिल्ली से पंडित जी का पत्र तो नहीं आया, परंतु जालंधर से नैयर के मुंशी काकाराम का पत्र आया। काकाराम ने पूछा था, अब नैयर अपनी प्रैक्टिस कहाँ आरंभ करना चाहता है? परामर्श भी दिया था कि नैयर के लिए जालंधर में प्रैक्टिस प्रारंभ करना अच्छा होगा।
पूर्वी पंजाब की अस्थायी राजधानी शिमला से जालंधर में बदल जाने की आशा थी। हाई कोर्ट भी वहीं बनने की अफवाह थी। काकाराम जालंधर जिले की मुकेरिया तहसील का रहने वाला था। उसके संबंधियों में दो पटवारी और एक कानूनगो भी था। काम मिलने में सहायता की आशा हो सकती थी। लाहौर, गुजरांवाला, लायलपुर से बहुत से लोगों ने उसी जिले में आसपास जमीनें घेर ली थी। नैयर ने कांता से सलाह ली। कांता की इच्छा थी कि जहाँ पिताजी रहें वहीं उनका भी रहना ठीक होगा, परंतु जो अवसर सामने आ रहा है उसकी उपेक्षा नहीं की जा सकती थी। नैयर ने उसी संध्या काकाराम को उत्तर दे दिया कि उसका परामर्श उचित ही था। वर्तमान अवस्था में वह उसके लिए एक साधारण सा मकान किसी साफ से मोहल्ले में ले लें। तीन चार दिन में वह उसे निश्चित बात लिखा सकेगा। सितंबर की सोलह तारीख को भी न पिताजी आए न उनका पुत्र ही आया, परंतु संध्या समय उनका तार मिला। परिवार सहित तुरंत आ जाओ। पंडित जी ने पहुंचने की सूचना न मांगकर तार में मकान तक पहुंचने का मार्ग ब्यौरे से लिख दिया था। स्टेशन से फैज़ बाजार, सैयद अहमद रोड, सिल वाली गली के अंत में दुर्रानी गली, नया हिंद प्रेस। चौदह सितंबर का दिया हुआ तार नैनीताल में सोलह को पहुंचा था। तार इतने विलंब से मिलने और तार के ढंग से सभी के मस्तिष्क में अनेक कल्पनाएं और आशंकाएं उठने लगी थी। पिताजी स्टेशन पर आने में असमर्थ हैं, क्या कारण हो सकता है? प्रेस दिल्ली पहुंच गया। पंडित गिरधारी लाल जी अपनी पत्नी के साथ प्राण रक्षा के लिए लाहौर से भागकर तेरह अगस्त को दिल्ली पहुंचे। उन्हें जान पड़ा कि देश भर की खलकत दिल्ली में ही उमड़ आई है। दिल्ली से उसका विशेष परिचय न था। कैंप में जाकर शरण लेने के लिए मन न माना। होटलों में स्थान नहीं रहा था। बहुत घूम लेने पर फैज बाजार में नए बने होटल में एक मुल्तानी परिवार ने उन्हें अपने कमरे के कोने में पाँच रुपये रोज पर रख लेना स्वीकार कर लिया। पंडित जी असबाब की रखवाली के लिए पत्नी को कमरे में बैठाकर स्वयं दिन भर जगह की खोज में घूमते रहते। पुरानी और नई दिल्ली में जितनी बस्ती के लिए स्थान या उससे बहुत अधिक लोग दूसरे महायुद्ध के समय ही कारोबार के प्रलोभन से दिल्ली में आ गए थे। उन्नीस सौ उनतालीस की अपेक्षा 1945 में मकानों के किराए ड्योढ़े दुगने हो चुके थे। मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से पश्चिम पंजाब के बड़े नगरों से भागकर आए धनी लोगों को भी दिल्ली ही सबसे समीप और सुरक्षित स्थान जान पड़ा।
वे लोग किसी भी दाम पर कोई भी जगह पा लेने के लिए उतावले थे। चौदह अगस्त के बाद तो पंजाब से भगाए गए लोग अपार जन प्रवाह की तरह बहे आ रहे थे। यूपी सरकार ने अपने राज्य में स्थिति बिगड़ने न देने के लिए शरणार्थियों के यूपी प्रवेश पर रोक लगा दी थी, परंतु दिल्ली उदारता से बाहें पसारे सबको स्वीकार कर रही थी। दिल्ली में अब नित्य उमड़ती चली आती जनता के लिए वृक्षों के नीचे भी आश्रय का स्थान शेष न था। लोग सिर पर ओट की भी परवाह न कर जहाँ बैठ जाने भर को स्थान मिल सकता, बैठते जा रहे थे। पंडित जी मकान ढूँढने के लिए अपने व्यावसायिक परिचितों से मिले। प्रोफेसर एन सी माथुर से भी मिलने गए। मिठाई, चाय, लेमोनेड और पान से सब जगह खातिर हुई। लोग मकान दिला सकने के अतिरिक्त सभी तरह की खातिर के लिए तैयार थे। एक आध ने संकेत भी कर दिया, आप पंजाबी लोग भला कहीं मकान मांगते मांगते फिरते हैं, जिन्हें चाहिए ले ही रहे हैं। पहाड़गंज, सब्जी मंडी, पटौदी हाउस, मटिया महल, बैरम खां रोड पर देखिए। पंडित जी ने किसी से सहायता न पाकर भी आठ दस दिन की खोज और अथक श्रम से फैज बाजार में गोलचा के पीछे सैयद अहमद रोड पर एक मकान की तीसरी मंजिल पर एक कमरा ढूंढ ही लिया। कमरा दो ईंट की दीवार और टीन की छत की बरसाती थी, परंतु उसमें ताला लगा सकने के लिए किवाड़ भी थे। पानी और सड़ास के लिए उन्हें और उनकी प्रौढ़ा पत्नी को नीचे आँगन के तल तक उतरना पड़ता था। कमरा क्या असबाब रखकर भोजन बना लेने और बरसात में सिर छिपा सकने के लिए स्थान हो गया था। वे अब धैर्य से मकान ढूंढ सकते थे। पंडित जी गोलचा के पीछे मोहल्ले में पटौदी हाउस, दिल्ली गेट बाजार, बैरम खां, मटिया महल की स्थिति भांपने का यत्न कर रहे थे। उनके मकान का मालिक राजाराम अग्रवाल अपने पुराने मकान में ही था, परंतु दूसरी सब बस्ती नहीं थी। चौदह अगस्त के पहले की कूचा चेला और दिल्ली गेट बाजार में अधिकांश मुस्लिम बस्ती थी। अब यहाँ पश्चिम से आकर हिंदू शरणार्थी बसते जा रहे थे। पटौदी हाउस, चितली कबर बाजार, तिरहा बैरम खां में अभी मुसलमान ही थे। बहुत बड़ी लड़ाई की तैयारी की सनसनी थी। अफवाहें थी कि पहाड़गंज और दूसरे मोहल्लों से मुसलमानों ने बहुत सी बंदूकें जमा करके किलाबंदी कर ली थी, परंतु पंडित जी प्रतिदिन कई सहमे हुए मुस्लिम परिवारों को अपना असबाब लिए मोहल्लों से चले जाते देखते थे और अनेक पंजाबी हिंदू परिवारों को अपना असबाब सिरों और कंधों पर उठाए बसने के लिए इन गलियों मोहल्लों के भीतर जाते भी देखते थे।
कुछ हिंदुओं के मारे जाने की अफवाह भी थी। पंडित जी ने दो बार पश्चिम से आए लोगों को तलवारें, भाले और फरसे लिए भीतर की गलियों में जाते देखा था। शांति रक्षा के लिए सिपाही राइफलों पर संगीने लगा के बाजारों और गलियों के मोड़ों पर खड़े या बैठे रहते थे, पर गलियों में कत्ल हो जाते थे और बम फेंके जाने की घटनाएँ भी हो जाती थी। आबादी का परिवर्तन खुलेआम हो रहा था। पश्चिम से आए लोगों और दिल्ली छोड़कर जाना चाहने वालों में जायदाद के सौदे भी हो रहे थे। फैज बाजार के पीछे के मोहल्ले में मुसलमान रक्षा के लिए दुहाई दे रहे थे। उनकी रक्षा के लिए ही सशस्त्र सिपाही तैनात थे, इसलिए उन पर ही रोकथाम थी। दोपहर में टीन की छत बहुत तप जाती। पंडित जी वहाँ न ठहर पाते। उन्हें पिछले पच्चीस तीस वर्ष से जैसा जीवन बिताने का अभ्यास था, उसकी तुलना में यह दिन पैंतीस वर्ष पूर्व काटी जेल की सजा की तरह थे। परंतु तब पंडित जी के शरीर में जवानी की शक्ति और मन में देश के लिए उत्सर्ग का जोश था। अट्ठावन वर्ष की अवस्था में भी वे उस कठिनाई को चुपचाप धैर्य से सह रहे थे। दिल्ली गेट बाजार के दक्षिण की ओर गलियों में उस समय भी मुसलमान ही थे। पंडित जी को मुसलमानों के बीच रहने में भी आपत्ति ना थी। ऐसे मकान की खोज थी जिसमें स्वस्थ रह सकने लायक स्थान, वायु और जल मिल सके। लाहौर लौटना संभव ना होने पर लाहौर से अपना प्रेस भी मंगाकर लगा सकें, उसके लिए वे मुनासिब खर्च करने के लिए भी तैयार थे। गलियों में शेष रह गए मुसलमान प्राय अपने मकानों की दहलीजों में सिमटे सहमे बैठे दिखाई देते। पंडित जी उन्हें उत्तेजित या भयभीत न करने के लिए भाईजान संबोधन कर पूछ लेते, इस गली में कोई मकान खाली तो नहीं हो गया है? उत्तर में प्राय उदास चेहरे और सुर्ख आंखें मौन रह जाती। एक बहुत उदास और क्रुद्ध मुसलमान ने गहरा सांस लेकर कह दिया, भाईजान हमें मारकर निकाल दो, सब खाली हो जाएगा। हम मरेंगे तो दो चार को साथ भी ले जाएंगे। हम जा कहाँ सकते हैं, यहाँ ही दफनाए जाएंगे, इसी मिट्टी से पैदा हुए हैं, इसी में समाएंगे। उस आदमी की बात सुनकर खद्दर की शेरवानी, ऊंची गांधी टोपी पहने एक मौलाना सूरत मुसलमान गली से जाते जाते ठिठक गए थे। बोलने वाला उनकी आंख के इशारे से चुप हो गया था। सब लोगों को उन्हें सलाम करते देखकर पंडित जी ने भी उन्हें आदाब अर्ज कर दिया और सहानुभूति से बोले, भाईजान आप क्यों जाएं, आपका घर है, आप रहिए।
अपने पड़ोस में जगह खाली हो तो हमें भी रखिए। हम तो आपको भाई हम कौम एक नेशन ख्याल करते हैं। हमारी बदकिस्मती है कि लाइफ भर की मेहनत और कमाई से बनाया मकान और प्रेस छोड़कर भाग आना पड़ा है, लेकिन हमें आपसे क्या गिला है? हम तो चाहते हैं अपने वतन को लौट जाएं, लेकिन उसको पंडित जी ने आकाश की ओर संकेत किया, जो मंजूर है। पंडित जी अभ्यास के अनुसार खद्दर की पगड़ी, बंद गले का कोट और पजामा कांग्रेसी पोशाक में थे। खद्दरधारी मौलाना दूसरे मुसलमानों की ओर से बोले, भाईजान, यह है फिरका वारना इश्तआल, सांप्रदायिक उत्तेजना, मुल्क और कौम को तबाह किए दे रहा है। इस दरिंदगी पाशविकता को रोकना हम आप सब नेशनलिस्टों का फ़र्ज है। बापू ने तो अपनी ज़िंदगी ही इसी के लिए कुर्बान कर दी है। काश इस वक्त मौलाना मोहम्मद अली, शौकत अली जिंदा होते, डॉक्टर अंसारी होते। ओफ, कलकत्ते में क्या हैरत अंगेज अति भयंकर वाकई पेश आए हैं। फिनेटिक धर्मांध लोगों ने बापू के मुस्लिम मेज़बान के मकान पर हमला करके किस्तबारी ईंट पत्थर की बौछार की। तमाम खिड़कियों के कांच टूट गए। बापू बाल बाल बच गए, लेकिन बापू की अकीदत विश्वास देखिए अपने मिशन पर कायम है। इस वक्त मुल्क को अल्लाह ताला के करम से वही बचा सकते हैं। पंडित जी ने मौलाना के विचारों से पूरी सहमति प्रकट की। उनके पड़ोस से अपने लिए किसी खाली जगह का ख्याल रखने के लिए निवेदन करके लौट रहे थे। किबला, एक गुजारिश है, पंडित जी ने अपने कंधे के पीछे से सुना। इरशाद फरमाइए। पंडित जी ने घूम कर देखा, मौलाना उनके पीछे चले आ रहे थे। मकान की तलाश है जनाब को, मौलाना बोले। किबला को तो अच्छी बड़ी जगह की ज़रूरत होगी, आप जगह खरीदना चाहेंगे? यकीन मानिए यह तकसीम तो दायमी स्थायी हो गई। आप आ गए या जो लोग जा रहे हैं उनके लौटने का क्या इम्कान? मुसलमान तो रोज़मर्रा चला ही जा रहा है। तकसीम कैंसिल हो भी जाए तो किबला की जायदाद एक के बजाय दो शहरों में हो सकती है, आप खरीद ही लीजिए। पंडित जी ने हाथ की छड़ी को गली के फर्श पर टकोरते हुए सोचा और बोले, मौलाना जायदाद की खरीद फरोख्त तो गौर खोज का मामला है। फ़िलहाल तो किराए का ख्याल है। खैर भाईजान, आपको तकलीफ़ न हो तो देख लेने में भी क्या हर्ज है।
पंडित जी मौलाना के साथ कुछ कदम लौटे। दो गलियों के जोड़ पर जरा चौड़ी जगह में और छोटी गली के शुरू में छोटा सा फाटक था। फाटक पर बड़े बड़े अंकों में जनगणना के लिए लगाए गए नंबर के नीचे लिखा था, सुल्तान पसंद जर्दा फैक्ट्री, मालिक सैयद अब्दुल समद, दुर्रानी गली, दिल्ली गेट बाजार, दिल्ली। मौलाना ने फाटक पर दस्तक दी और जोर से पुकारा, बिजंग बिजंग, ओ भाई बिजंग। कौन है? भीतर से गुर्राहट में उत्तर मिला। मौलाना ने आश्वासन दिया, हम हैं बिजंग भाई, खोलो, जरा पर्दा कर लेने को कह दो, एक मेहमान है। फाटक का एक पल्ला खुल गया। खुले हुए स्थान में एक गोरखा बगल में खुखरी दबाए सावधानी से फाटक के दो पल्लों के बीच अड़कर खड़ा हो गया था। पंडित जी ने भीतर जाते हुए ठिठक कर कहा, भाईजान आपके एतबार पर चल रहा हूँ, यकीन रखिए, कलाम पाक की कसम है, किबला धोखा देकर हम जा कहाँ सकते हैं, कर ही क्या सकते हैं। सैयद ने बेबसी प्रकट की। फाटक की गलीनुमा ड्योढ़ी के दाएं हाथ खुला आंगन था। ड्योढ़ी के समीप कच्ची जमीन में बेला और मेहंदी के तीन चार पौधे थे। फिर ईंटों का फर्श था। सामने पुराने ढंग का दो दर का दो मंजिला मकान था। मेहराबों को पाट कर दरवाजे लगा दिए गए जान पड़ते थे। दाहिनी ओर दो कोठरियां थीं। दीवारों पर से चूने का प्लस्तर अधिकांश में गिर चुका था। झड़ती हुई लाल लखोरी ईंटें दिखाई दे रही थी। बाएं हाथ आंगन की दीवार बड़ी ईंटों की थी। आंगन में नल था। पक्के फर्श में तीन चार नाद गड़े हुए थे। मिट्टी और एल्युमिनियम के बर्तन, सरकंडे के आराम कुर्सी नुमा मोड़े और दो खाटें भी पड़ी हुई थी। आंगन में कुछ सुगंध मिली तंबाकू की तीखी गंध भरी हुई थी। सैयद ने पंडित जी को आदर से मोड़े पर बैठाकर चाय शरबत पेश करने की इजाज़त चाही। पंडित जी ने विनय से क्षमा मांगी और मुल्क की बिगड़ गई हालत के लिए अफसोस जाहिर किया। सैयद ने उनका समर्थन किया। क्या वक्त आ गया है किबला, पान के पत्तों के लिए तरस जाते हैं। पचास कदम बाजार तक जाना मुहाल हो गया है। और बोले, मकान क्या हवेली की जगह है, किबला खुद देख रहे हैं। गिरदोनवा में सैयद का अहाता मशहूर है। हमारा खानदान शहनशाह शाह आलम के वक्त से दिल्ली में मुकीम है। इस दीवार के साथ के सब मकानों के नीचे की ज़मीन भी हमारे खानदान की थी। वक्त की बात है, दो ही बरस पहले जंग के ज़माने में इस जगह के पचास हज़ार रुपये लग रहे थे। तब क्या ख्याल था हमारे लिए इतनी जल्दी क़यामत आ जाएगी। सैयद ने गहरा सांस लिया।
पुश्तैनी जायदाद क्या बेचते, वक्त की बात है। आप जरीब लेकर नाप लीजिए, दो हज़ार दो सौ बयालीस मुरब्बा फुट ज़मीन है। आसपास पुराने मकानों की ज़मीन सात आठ रुपया फुट बिकी है। सामने देख रहे हैं, पुख्ता इमारत है। भाईजान, आजकल की नई दिल्ली की इमारत नहीं है कि फूंक मारने से झड़ने लगे। इस ईंट के झड़ते झड़ते तीन सदियां गुजर जाएंगी। हमारी पैदाइश के वक्त से ऐसी ही है, तिल भर फर्क नहीं आया। वक्त की बात है, हम बीस हज़ार पर इत्मीनान कर लेंगे। किबला गर्दन पर छुरी है, क्या कर सकते हैं। लगभग चौदह पंद्रह बरस का एक लड़का अदब से सलाम करके समीप खड़ा हो गया था। सैयद ने उसे संबोधन किया, साहबजादे, मकान के कागजात का बस्ता तो जरा उठा लाओ, किबला को एतबार हो जाए कि बिला हक जायदाद फरोख्त नहीं कर रहे हैं, धोखा नहीं है। नहीं नहीं भाईजान, a gentleman word is enough, आपकी जबान काफ़ी है। पंडित जी ने छड़ी फर्श पर टकोरते हुए कहा और चिंता में आंखें आधी मूंद कर बोले, भाईजान आप बजा फरमा रहे हैं, लेकिन यहाँ तो सब कुछ छोड़कर खाना बदोश होकर आए हैं। उन्होंने गहरी सांस ली। जनाब की परेशानी को खूब समझ सकता हूँ, गुस्ताखी मुआफ़ कीजिएगा। इससे ड्योढ़ी लागत का नए ढंग का पुख्ता मकान खुद रिहायशी के लिए बनवाया था। मैं बिजली पंखे पानी फ्लैश सिस्टम के ताला डालकर चला आया हूँ। लाहौर की गवाल मंडी तो आपने सुना ही होगा, जैसे आपके यहाँ क्वींस रोड है या कश्मीरी गेट समझ लीजिए। कागज़ मौजूद हैं, दिखा सकता हूँ। लड़के ने बहुत पुराने रिवाज की काले रंग की छींट का डोरी से लिपटा एक छोटा सा बस्ता लाकर सैयद के हाथ में दे दिया था। सैयद ने बस्ता खोलकर बहुत से बिजली के बिल, पानी टैक्स की रसीदें और दो कोठरियों के किराए नामे और रसीदों के बहुत से कागज़ पंडित जी के हाथ में देते हुए कहा, खादिम का नाम सैयद अब्दुल समद है। पंडित जी ने सरसरी नज़र से, जैसे अनावश्यक समझ रहे हों, कागज़ों को देखा और सैयद को लौटाते हुए बोले, भाईजान, बंदे की हालत भी मुख्तलिफ नहीं है। हम दोनों एक ही किश्ती के नहीं तो एक ही जैसी किश्तियों के मुसाफिर हैं। आप मेरे साथ चलने की तकलीफ़ गवारा करें या मैं खुद लाकर आपको कागज़ दिखा दूँ। आप जैसे कल्चर्ड जेंटलमैन का लाहौर जाना ही मुनासिब है। आपको अगर मुंतकिल जायदाद जायदाद की बदली में फ़ायदा नज़र आए तो दोनों भाई एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। मौलाना मकान की अदला बदली नहीं, अपने मकान की नकद कीमत चाहते थे। बीस के बजाय पंद्रह बल्कि दस हज़ार पर भी संतुष्ट होने को तैयार थे। पंडित जी ने फिर भी उनसे एक बार अपने कागज़ देख लेने का अनुरोध किया। दूसरे दिन सुबह खुद कागज़ दिखा जाने का आश्वासन देकर वे लौट आए।
दूसरे दिन चार सितंबर जन्माष्टमी का पर्व था। पंडित जी की पत्नी स्वास्थ्य खराब होने की दशा में भी व्रत के लिए उपवास रखना चाहती थी। बहुत समझाने बुझाने पर वे कुछ फल और दूध ले लेने के लिए मान गई। फैज बाजार और दिल्ली गेट बाजार में फल बेचने वाले मुसलमानों की पुरानी दुकानें उजड़ चुकी थी। अब कुछ शरणार्थी छोटी मोटी दुकानों में और ठेलों पर खीरा, ककड़ी, भुट्टे, अमरूद, केले बेचने लगे थे। पत्नी के क्षीण स्वास्थ्य की अवस्था में पत्नी को पंडित जी ऐसी चीज़ें कैसे खा लेने देते। वे अच्छे फलों की खोज में फतेहपुरी तक चले गए थे। पंडित जी फतेहपुरी पहुँचे तो दुकानें बंद होती जा रही थी। सनसनी थी कि मुसलमान पुलिस हथियार लेकर बागी हो गई है। पंडित जी अपने मकान पर लौट आए। घबराए हुए लोग कह रहे थे कि सर सैयद रोड से आगे दिल्ली गेट बाजार और पटौदी हाउस के मुस्लिम मोहल्लों में दंगा हो गया है। अफवाह थी कि मुसलमान अपनी छतों पर से बंदूकें, मशीन गनें चला रहे हैं। गोलियां दगने के धमाके भी सुनाई देने लगे। कर्फ्यू का सायरन बज गया। उनके देखते देखते बहुत से सशस्त्र सिपाही उस ओर चले गए। शाम तक कई बार गोलियां चलने के धमाके सुनाई दिए। ऐसी अवस्था में पंडित जी अब्दुल समद के यहाँ कैसे जाते? कर्फ्यू था, परंतु बाजार में हिंदुओं की दुकानें खुली थी। लोग प्राय दुकानों के आगे तख्तों पर बैठे बातें कर रहे थे। पंडित जी भी संध्या तक वहीं बैठे रहे। आते जाते लोग समाचार सुना जाते थे। खबर थी कि पहाड़गंज में बहुत भारी लड़ाई है। मुसलमान मोर्चा बनाकर धड़ाधड़ गोलियां चला रहे हैं। हिंदुओं ने उन्हें घेर कर आग लगा दी है। बहुत ज़बरदस्त मुकाबला है। पंडित जी बाजार में खूबचंद की दुकान पर बैठे खबरें सुनते रहे। कोई कहता था, हौज काजी में गढ़वालियों ने मुसलमानों को ख़त्म कर दिया। अजमेरी दरवाजे तक सब जल गया है। करोल बाग में मुसलमानों ने हमला किया था, सब भून डाले गए। पहाड़गंज में दो हज़ार मुसलमान मारा गया है। यह भी अफवाह थी कि कई जगह सिपाहियों और सिविल गार्ड के लोगों ने हिंदुओं पर भी गोलियां चलाई। कोई सोलह हिंदुओं के मारे जाने की, कोई चौबीस के मारे जाने की बात कहता था। हिंदुओं पर गोली चलाई जाने के कारण बहुत उत्तेजना और क्रोध था। कुछ लोग कांग्रेस सरकार और पंडित नेहरू को गालियां दे रहे थे। ये लोग दिल्ली में भी हिंदुओं को मरवा देंगे तो हम लोग कहाँ जाएंगे। सितंबर छः को कर्फ्यू में कड़ाई हो गई थी। हिंदुओं पर भी रोक टोक लग गई थी। मिलिट्री भीतर की गलियों में से लाशें निकलवा रही थी। पंडित जी खूबचंद की दुकान पर बैठे स्थिति पर खेद प्रकट करते रहे।
सात सितंबर को कर्फ्यू में भी लोग आटा, दाल, सौदा सुलूफ के लिए आने जाने लगे थे। पंडित जी ने उस दिन भी दुर्रानी गली तक जाना उचित न समझा। आठ सितंबर पंडित जी की कोठरी की टीन की छत दस बजते बजते धूप से खूब तप गई थी। कनक की माँ बरसाती की दीवार की छाया में अंगीठी रखकर फुलके और एक तरकारी बना लेने में व्यस्त थी। पंडित जी के लिए न तो ऊपर टीन की तपी हुई छत के नीचे बैठे रहना सही था, न नीचे बाजार में खूबचंद की दुकान पर निष्क्रिय बैठे रह सकते थे। वे सैयद अब्दुल समद के मकान की ओर चल दिए। गलियों के मोड़ों पर राइफलों पर संगीन लगाए सिपाही मौजूद थे। सिलवाली गली में, जहाँ पंडित जी की मौलाना से पहली भेंट हुई थी, कई कोठरियों के सामने खाटें पड़ी थी। खाटों पर बैठी पंजाबी स्त्रियाँ अपनी गठरियाँ या बक्सों के कपड़े उलट पुलट रही थी। पंडित जी विस्मित थे। कर्फ्यू के समय भी ये लोग कहाँ से कैसे आ गए? केवल गली के अंत में एक और एक दरवाजे पर और दूसरी ओर दो दरवाजों पर अब भी टाट के पर्दे लटक रहे थे। सैयद के फाटक के बाहर चार सशस्त्र सिपाही फाटक की दीवार के साथ बने छोटे चबूतरे पर बैठे हुए थे। पंडित जी ने फाटक पर दस्तक दी और पुकारा, सैयद साहब, भाई बिजंग। समीप खड़े सिपाहियों ने पंडित जी की ओर नज़र की। उन्हें अकेले और निशस्त्र देखकर आपत्ति नहीं की। पंडित जी ने फिर बिजंग को पुकारा और सैयद साहब को भी पुकारा। कौन है? आप कौन साहब हैं? भीतर से सहमे हुए स्वर ने पूछा। पंडित जी ने परिचय देकर समाधान किया। फाटक का कुछ भाग खुल गया। पंडित जी ने भीतर जाकर सैयद का कुशल मंगल पूछा। आँगन में धूप थी। पंडित जी को ड्योढ़ी में ही खड़ा करके सैयद आँगन से मोड़ा उठा लाए थे। उन्होंने दूसरा मोढ़ा ले आने के लिए करीम को पुकार लिया था। सैयद को स्वयं मोढ़ा उठाते देखकर पंडित जी ने संकोच से घोर आपत्ति की। हैं हैं, क्या कर रहे हैं सैयद साहब? रहने दीजिए, मैं खुद। क्या बिजंग नहीं है? वल्लाह, आप क्यों तकलीफ कर रहे हैं? सैयद बहुत उदास थे। बोले, क्या अर्ज करूँ, घर में आटा नहीं, बच्चे के लिए दूध भी नहीं आ सका। कल बिजंग को भेजते भी तो कैसे? ओफ, क्या हैवानियत थी। बिजंग जरा बाजार से सौदा लेने गया है। पंडित जी ने नगर में देश भर में फैली उत्तेजना और फिसाद के लिए बहुत दुख प्रकट किया। सैयद साहब इंसान दरिंदे बन गए हैं। हूबहू यही सूरत लाहौर में थी। 11 अगस्त को नंगी तलवारें फरसे भाले लेकर जो जुलूस निकला, ओफ भाई साहब, यहाँ तो फिर गनीमत है। सरकार फिसाद करने वालों को सजा दे रही है, अमन के लिए कोशिश कर रही है। वहाँ तो हिंदुओं के हथियार सरकार ने ही ले लिए थे और मुसलमान खुलेआम हथियार लिए फिर रहे थे। वही बीमारी यहाँ आ गई है।
क्या लोग मुल्क का? सैयद बहुत उदासी से बोले, उनके गुनाहों का कफारा हमसे लिया जाए, यह तो इंसाफ नहीं है। हरगिज नहीं बिरादर, हरगिज नहीं, यह तो जुनून है, दरिंदगी है, पंडित जी ने विश्वास दिलाया। इसमें मजहब का क्या सवाल है, यह तो गुंडागर्दी है। हम तो हमेशा से नेशनलिस्ट रहे हैं पंडित जी, हमारे लिए तो राम रहीम एक हैं, पर यहाँ तो लोग सिर्फ कत्ल पर आमादा हैं, सूरतें कत्ल की जा रही हैं, दिल तो कोई देख नहीं सकता। किबला, आपने मकान के मुतल्लिक क्या फैसला किया? पंडित जी ने कोट का बटन खोलकर भीतर के जेबों से कागज़ निकालकर सैयद को दिखाए। सैयद ने कागज़ों पर नज़र डाली। वे जायदाद की अदला बदली के लिए तैयार हो गए थे, परंतु लाहौर में मकान के हक के साथ पाँच हज़ार रुपया नकद भी चाहते थे। बोले, किबला, हम तो मकान आपके हाथों में दे रहे हैं। सामने गोदाम में हज़ार रुपये का तो तंबाकू मौजूद है, जर्दा और किमाम के कई किस्म के मसाले हैं। आपका मकान नया और बेहतर सही, लेकिन आप तो मकान के कागज़ और चाबी ही दे रहे हैं। लाहौर जाकर जाने क्या सामने आता है, मकान पर कब्जा मिले न मिले, जाने किससे वास्ता पड़े, क्या उलझन खड़ी हो जाए। पंडित जी और सैयद में काफ़ी देर बातचीत चली। पंडित जी मकान की अदला बदली के साथ दो हज़ार रुपया देने के लिए तैयार हो गए, परंतु लिखा पढ़ी कर लेना चाहते थे कि अगर वे खुद फिर लाहौर लौटकर वहाँ रहना चाहें तो कोई हर्जाना दिए और वसूल किए बिना वे लाहौर में अपने मकान पर काबिज हो सकेंगे। मौलाना ने पंडित जी के घुटने पकड़कर एक और विनय की कि पंडित जी खुद उनके साथ चलकर रेलवे स्टेशन तक उन्हें पहुंचा दें। रजिस्ट्री और अदालत का प्रश्न और अवसर ही नहीं था। इकरारनामा दो कागजों पर लिखकर दोनों ने दस्तखत कर देना तय किया। यह लिखा पढ़ी हो रही थी तो बिजंग बाजार से लौट आया। वह ध्यान से देख और सुन रहा था। बिजंग अपने सामान की छोटी सी पोटली बांधकर अपनी खुखरी कंधे से लटकाए आकर बीच में बोल उठा, पहले मेरा तलब दिच्छे। वह अपनी वफादारी और नमक हलाली की तनख्वाह धोखेधड़ी में खो देने के लिए तैयार नहीं था। सैयद ने बिजंग को आश्वासन दिया, पंडित जी बहुत बड़े शरीफ और मेहरबान मालिक हैं, तुम्हें बदस्तूर दरबानी पर कायम रखेंगे। उन्होंने पंडित जी को भी उस परिस्थिति में दरबान की आवश्यकता समझा दी। पंडित जी ने स्वीकार कर लिया। सैयद ने बिजंग को विश्वास दिलाया, हम पंडित जी के यहाँ आ जाने पर ही जाएंगे।
तुम्हारी तलब और इनाम देकर जाएंगे। बिजंग ने अपनी पोटली ड्योढ़ी में रख दी, परंतु बहुत सतर्क बना रहा। पंडित जी ने सैयद के मकान खाली करने से पहले ही अपना सामान और अपनी पत्नी को मकान में पहुंचा दिया था। उन्होंने कुछ ही घंटों में हिंदू धर्म के नाते बजरंग से आत्मीयता स्थापित कर ली। उसका नाम बिजंग से बजरंग हो गया। अब तक बजरंग अपने मालिक की सेवा रक्षा कर रहा था, परंतु उस मालिक के हाथ का छुआ खाना पीना और धर्म समझकर ड्योढ़ी में ही सिमटा रहता था। ब्राह्मण स्वामी पाकर वह प्रसन्न हो गया। घर की सफाई करने में माँ शैब, माँ साहिबा की सहायता करने लगा। उसने नल से पानी लेकर आंगन और कोठरियों को धोने में सहायता दी। बाजार से अगरबत्तियां लाकर सब तरफ जला दी। पंडित जी एक मास बाद आराम से आंगन में खाट डालकर खुली हवा में बैठ सके थे। वे बजरंग से बात करने लगे, थापा, तुम अपने धर्म के पक्के हो तो तुमने गाय खाने वाले तुर्क की नौकरी कैसे कर ली थी? बजरंग को जीविका के धर्म और परलोक के धर्म में कोई संपर्क या परस्पर विषमता नहीं जान पड़ती थी। वह नौकरी को जीविका का धर्म समझता था और खान पान छुआछूत को परलोक का धर्म। उसने बताया, लाखों गोरखा लोग गाय खाने वाले अंग्रेज की नौकरी करते थे और रण क्षेत्र में अंग्रेज स्वामी के लिए प्राण देकर स्वर्ग भी जाते थे। वह जब तक सैयद का नौकर था, सैयद की रक्षा के लिए प्राण न्यौछावर कर सकता था। यह उसकी जीविका का धर्म था, परंतु दूसरे मुसलमानों को काट डालने के अवसर से उसे प्रसन्नता ही होती। सिल वाली गली और दुर्रानी गली में मौलवी कासिम मोहम्मद और सैयद अब्दुल समद का बहुत प्रभाव था। मौलवी कासिम मोहम्मद लीग और पाकिस्तान के ज़बरदस्त पैरोकार थे। उन्हें विश्वास था कि पाकिस्तान कायम हो जाने पर दीन की ताकत जल्दी ही दिल्ली को भी फतेह करके पाकिस्तान में शामिल कर लेगी। वे आसपास की गलियों और मोहल्लों के मुसलमानों को दीन के नाम पर जंग के लिए तैयार रहने के लिए ललकारते रहते थे। पंद्रह अगस्त के बाद फसादों ने शहर में स्थिति बदल दी थी। कासिम मोहम्मद काफिर को हुकूमत में रहना कुफ्र बता कई मुस्लिम परिवारों के साथ पाकिस्तान के लिए कूच कर गए। सैयद अब्दुल समद मौलवी कासिम का विरोध नहीं कर सकते थे। वे धैर्य से समय को देखकर काम करने की नसीहत देते रहते थे। मौलवी कासिम के चले जाने के बाद गलियों में गरीब मुसलमान सैयद की ही ओर आंखें लगाए थे। सैयद मुसलमानों के दिल्ली छोड़ जाने के खिलाफ थे। सबको धैर्य से टिके रहकर सामूहिक रूप में अपनी रक्षा करने के लिए समझाते रहते थे। पच्चीस छब्बीस बरस पहले जब कांग्रेस और खिलाफत के आंदोलनों में सहयोग था, उस समय सैयद कांग्रेसी रहे थे। अब उन्होंने वक्त के मुताबिक खद्दर के कपड़े पहन लिए थे।
दुर्रानी गली में शेष रह गए मुसलमानों ने सैयद को चुपचाप मकान छोड़कर चले जाते देखा तो उनका साहस टूट गया। सब भागने लगे। पंडित जी ने सोचा अच्छा ही है, जाने दो, फिलहाल ऐसे पड़ोस से क्या लाभ जिससे फसाद की आशंका हो। गली से मुसलमानों के निकलते ही पश्चिम से आए लोग स्त्री बच्चों के साथ अपना असबाब उठाए गली में घुस आए। जितने मकान थे उससे बहुत अधिक लोग आ गए थे। मकानों के लिए झगड़े, मारपीट और कोलाहल से गालियां गूंज उठी। पंडित जी कई दिन की थकावट से खाट पर लेटे भविष्य की चिंता में डूबे थे। अपने मकान के फाटक की ओर से शोर और बजरंग की धमकी और ललकार सुनकर पंडित जी देखने के लिए उधर गए। बजरंग फाटक के दो पाटों के बीच फंसा खड़ा था। फाटक के बाहर बीस पच्चीस स्त्री पुरुषों की भीड़ असबाब उठाए भीतर आ सकने के लिए जिद कर रही थी। बजरंग उन्हें रोक कर दूर हट जाने के लिए धमका रहा था। पंडित जी ने फाटक के भीतर से पुकारा, क्या है, क्या है, और भीड़ को समझाया, भाई लोगों, यह मकान ऑक्यूपाइड है, बसा हुआ है, आप लोग दूसरी जगह देखिए। भीड़ तकाजा कर रही थी, अंदर हाता है, बहुत जगह है, वे लोग भी देख लें। पंडित जी ने कहा, जो कुछ भी है मकान हमारा है, हम रह रहे हैं, आप दूसरी जगह जाइए। भीड़ में से कोई बोला, मकान तुम्हारे बाप का है, फाटक पर साफ मुसलमान का नाम लिखा है, एक हिस्से में तुम रहो, हम लोगों को भी तो जगह चाहिए। पंडित जी ने बताया, मकान उन्होंने खरीद लिया था, वे खरीद के कागज़ दिखाने के लिए तैयार थे। भीतर जाना चाहने वालों ने क्रोध में उत्तर दिया, खरीद लिया है, तू बड़ा कारू से खजाने वाला है, हम भी खरीदें और अपने बनाए मकान छोड़कर आए हैं, तू सारी दिल्ली खरीद ले, बाकी लोग क्या मर जाएं। भीड़ में से खूब तगड़े दो आदमियों ने तर्क और दलील व्यर्थ समझकर फाटक के एक पल्ले से कंधे लगाकर पूरी शक्ति से धक्का दिया। बजरंग पंडित जी पर गिरते गिरते बचा। हटो हटो, ललकारती भीड़ भीतर घुस आई। पंडित जी भीड़ को रोकने के लिए दोनों बाहें फैलाकर जुल्म के विरोध में चिल्लाते जा रहे थे और धक्कों से पीछे हटते जा रहे थे। उनकी पत्नी भी शोर सुनकर आ गई थी और उनके पीछे खड़ी हो गई थी। उन्होंने पंडित जी पर चोट पड़ने की आशंका में पंडित जी के सिर पर अपने हाथ रख दिए थे। बजरंग ने पीछे हटकर दीवार से लटकी अपनी खुखरी निकाल ली और हर हर चिल्लाकर भीड़ पर झपटा। भीड़ आतंक से चीख चीख कर पीछे दौड़ती हुई एक दूसरे पर गिरने लगी। खबरदार खबरदार, बहुत जोर से ललकार सुनाई दी। गली में खड़े एक सिपाही ने आगे बढ़कर बजरंग की ओर राइफल उठाकर धमकाया, खबरदार। सब लोग ठिठक गए। सिपाही इस झगड़े को हिंदुओं का आपसी मामला समझकर अब तक न बोले थे। भीड़ के लोग सिपाहियों से बजरंग को गिरफ्तार कर लेने का तकाजा करने लगे। पंडित जी ने आगे बढ़कर सिपाहियों के सामने भीड़ के अन्याय के लिए दुहाई दी और बजरंग को निर्दोष बताया।
दूसरे लोगों ने भी दुहाई दी, भीतर जगह है, उन्हें क्यों रोका जा रहा है? वे धूप और ओस में कैसे पड़े रहें? सिपाहियों ने न्याय करने के लिए जानना चाहा, पंडित जी के परिवार में कितने आदमी हैं? शरणार्थियों ने आपत्ति की, एक बूढ़ा बुढ़िया इतनी जगह घेर कर बैठ जाएं और दूसरे बीसियों बाहर मरें। सिपाहियों ने भीड़ का पक्ष लिया। पंडित जी ने बताया, उनका बहुत बड़ा परिवार है, दो एक दिन में सब लोग आने वाले हैं। उन्होंने मकान का खरीदनामा दिखाने और नेहरू जी को फ़ोन करने की धमकी दी। सिपाहियों ने न्याय करने का उत्तरदायित्व लेने की अपेक्षा शांति रक्षा का कर्तव्य निभाने के लिए भीड़ को धमकाकर भगा दिया। संघर्ष में पंडित जी का चश्मा गिर गया था, कमीज फट गई थी। वे बहुत हाँफ गए थे, परंतु लेटने के लिए भीतर नहीं गए। उन्होंने चश्मा साफ किया और उसी समय ईंटों के टुकड़े लेकर अपनी पत्नी के साथ फाटक पर बनी लिखावट को मिटा दिया। बजरंग को भेजकर तुरंत खड़िया मंगाई और फाटक पर उर्दू और अंग्रेजी अक्षरों में लिख दिया, नया हिंद प्रेस, मालिक गिरधारी लाल दत्ता, मकान पूरा भरा हुआ है। पंडित जी बहुत थक कर खाट पर लेट गए। आध घंटे बाद उठकर पत्नी से बोले, भाई डर ही है, लोग बार बार ऐतराज करेंगे, इतनी जगह में दो आदमी हैं, हमारे बाल बच्चे आएंगे तो कहाँ रहेंगे? तुम फाटक भीतर से बंद रखना, मैं नैयर को नैनीताल तार दे आऊँ, सबको लेकर एकदम आ जाए। उन्होंने बजरंग की पीठ ठोक कर उसे भी सावधान रहने के लिए कह दिया। महेंद्र, कांता, कनक, कंचन, नानो अपनी माँ और भाई राजेंद्र को काफिले के रूप में साथ लिए लगभग दोपहर में दिल्ली पहुंचा। मुस्लिम शरणार्थियों को पाकिस्तान ले जाने वाली दो स्पेशल ट्रेनों को रास्ता देने के लिए गाड़ी छः घंटे लेट हो गई थी। अठारह घंटे तक इंटर क्लास के डिब्बे में भीड़ में दब दब कर और पसीने से लथपथ होकर सब लोग क्लांत और निस्तेज हो गए थे। पिताजी के स्वास्थ्य की चिंता भी उन्हें व्याकुल किए थी। किसी को विश्वास न था कि पिताजी साधारण शारीरिक कष्ट में तार देकर सबको बुला लेंगे। पूरा परिवार असबाब के साथ दो टांगों पर लदकर स्टेशन से फैज बाजार की ओर जा रहा था। दिल्ली के प्रथम दर्शन के समय प्रत्येक कदम उन्हें आतंकित और निरुत्साहित कर रहा था। सब और मनुष्य ही मनुष्य थे। स्थानहीन निराश्रय सड़कों के किनारे, वृक्षों के नीचे, फूस की टट्टियों, शामियानों और छोलदारियों के नीचे किसी भी प्रकार की ओट के बिना भी सब और शरणार्थी पड़े थे। नई कठिनाइयों की आशंका में गाड़ी में अनुभव हुई असुविधा उन्हें भूलती जा रही थी।
फैज बाजार के पहले चौक पर पुलिस ने टांगों को सड़क पर आगे बढ़ने से रोक दिया और दरियागंज के चक्कर लगाकर जाने के लिए कहा। रास्ता भीड़ के कारण रुका हुआ था। मालूम हुआ महात्मा गांधी कूचा चेला के शेष रह गए मुसलमानों के प्रति सहानुभूति प्रकट करने और उन्हें आश्वासन देने के लिए आए हुए थे। हिंदू तांगे वाला गाली देकर उबल पड़ा, यह नहीं जीने देगा हिंदुओं को। पंडित जी ड्योढ़ी में खाट डाले, घुटनों को कोली में बांधे प्रतीक्षा में बैठे थे। परिवार के पहुंचने पर वे उछल कर खड़े हो गए। आओ बेटा, आओ कंतु, कन्नी, कंची, मेरी बच्चियां। गला स्नेह के आवेग से रुंध गया। आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने नानो को नैयर की गोद से छीनकर हृदय से चिपका लिया। नानो अपरिचित गोद के विरोध में एक बार चीखी, फिर नाना को पहचान कर चिपट गई। आवाज़ सुनकर लड़कियों की माँ भी दौड़ी हुई ड्योढ़ी में आ गई। वह लड़कियों को आलिंगन में ले लेकर फूट फूट कर रोती जा रही थी। पंडित जी सबको गले लगाकर आलिंगन में लेकर मिले। समधिन को आदरपूर्वक भीतर ले गए। पंडित जी बहुत प्रसन्न थे। Thank him, शुक्र उसका, सब लोग फिर मिल गए। Now everything is all right, कोई चिंता नहीं। नैयर, कांता, कनक, कंचन के चेहरे पिता को स्वस्थ देखकर खिल उठे थे। परंतु पंडित जी और माँ के सूखे पत्ते की तरह पीले पड़ गए चेहरे, सूख कर दो तिहाई रह गए शरीरों और मकान की सज्जा को देखकर फिर मौन रह गए। आपस में एक दूसरे से आंखें चुराए थे। पंडित जी राय और सुझाव देकर और बहुत कुछ अपने हाथों से करके विश्वास दिला रहे थे कि कोई कठिनाई या कमी नहीं है। एक कोठरी में नैयर की माँ के लिए पलंग पर बिछौना लगा दिया गया था। दूसरे कमरे में फर्श पर दरियां और नैनीताल से आए गद्दे रजाइयाँ बिछवाकर सफ़ेद चादरें बिछा दी। मकान में बिजली के पंखे नहीं थे। पंडित जी ने बजरंग की पीठ ठोक कर कहा, मेरे बहादुर, हाथ के छह पंखे ले आओ। तीसरे पहर तक सब लोग स्नान भोजन से निपटकर फर्श पर लगी मसनद पर लेट गए। गर्मी और उमस के कारण सबके हाथों में पंखियां थी। पंडित जी सबसे घिरे हुए फर्श पर चित लेटे, अपने शरीर पर स्वयं पंखा हिलाते हुए सुख और संतोष के उद्गार में बोले जा रहे थे, हजार हजार शुक्र है उसका, thank him, सब लोग आ गए। आंधी, वर्षा, धूप में शरण के लिए आराम की अपनी जगह है। ओफ, खलकत पर क्या गुजर रही है। बच्चे रात रात भर बरसात में भीग कर निमोनिया से मर रहे हैं। लोग फसीलों की आड़ में खंडरों में दिन गुजार रहे हैं। लोग कब्रों की ईंट उखाड़कर दीवार बनाकर फूस की टट्टियों के नीचे पनाह ले रहे हैं।
शुक्र है उस परमेश्वर का, हमारे लिए इतने आराम की जगह है। दूसरे दिन नैयर ने जलंधर जाकर प्रैक्टिस का अवसर देखने के विषय में बात की तो भविष्य की चिंता आरंभ हो गई। पंडित जी ने नैयर के विचार का समर्थन करके राय दी, बेटा सप्ताह दस दिन ठहरो, मुंशी काकाराम को यहाँ का पता लिख दो। बहन जी, कांता, नानो सभी यहाँ ही रहें। तुम स्थिति देखकर मकान बैठक का प्रबंध कराना। नैयर ने नैनीताल से लाहौर में बैंक को अपना अकाउंट दिल्ली बदल देने के लिए लिख दिया था। वह बैंक के हेड ऑफिस चांदनी चौक में पता लेने गया। अभी तक उसका हिसाब दिल्ली नहीं आया था। पंडित जी अपने कारोबार के संबंध में भी बात करने लगे। उनका प्रेस लाहौर में रह गया था। दोनों ओर की सरकारों ने मशीनों के आने जाने पर प्रतिबंध लगा दिए थे। उनकी प्रकाशित पुस्तकों का एक लाख रुपए के मूल्य का स्टॉक लाहौर में रह गया था। पश्चिम पंजाब के पुस्तक विक्रेताओं के यहाँ से उन्हें काफ़ी लेना था। जो लोग जड़ मूल से उजड़ गए, उनसे उधार पाने की क्या आशा थी। पंडित जी ने समय रहते जो कुछ नकदी दिल्ली बैंक में बदलवा दी थी, उससे दोबारा पूरा व्यवसाय जमा लेना संभव नहीं था। सब कुछ कहकर पंडित जी ने उच्छ्वास से संतोष प्रकट किया, हम हजारों लाखों से अच्छे हैं, हजार शुक्र है उस परमेश्वर का। संकट का समय था, असुविधा थी, सामने और संकट और चिंता भी थी, परंतु नैयर, राजेंद्र, कांता, कनक और कंचन नए और बड़े नगर में प्रथम बार आए थे। पंडित जी की नई अपनाई आराम की जगहें भी ऐसी नहीं थी कि वे लोग पुराने अभ्यासों के अनुसार यहाँ चुपचाप लेटें या बैठे रहकर समय काट देते। वे लोग दोपहर से पहले काफ़ी समय के लिए घूमने निकल जाते। संध्या समय नई दिल्ली की ओर चले जाते थे। पुरानी दिल्ली में बस्ती के बाहर या बस्ती के भीतर जहाँ भी कहीं खुला स्थान था, सब जगह शरणार्थियों के लिए कैंप बना लिए गए थे। परंतु नई दिल्ली की भव्य सड़कों, कनाट प्लेस और शासन के केंद्रों के आसपास इस संकट का कोई प्रभाव नहीं दिखाई देता था। इस संकट ने नई दिल्ली की शोभा और रौनक को और भी बढ़ा दिया था। सब और बढ़िया से बढ़िया पोशाकों में पंजाबी युवक और युवतियां ही दिखाई देते थे, मानो वे मेले में अपनी समृद्धि और शौक का प्रदर्शन करने आए हों या हंस खेलकर अपने दुर्भाग्य को भुला देना चाहते हों। दिल्ली आकर कनक का मन गहरी चिंता और अवसाद से भर गया। वह निवास के स्थान, गर्मी, उमस और भीड़ की असुविधाओं की परवाह नहीं करती थी, परंतु पुरी का समाचार न मिलने के कारण मन आशंका से अधीर हो जाता था।
इस प्रलयकारी आंधी में वे जाने कहाँ असहाय विवश पड़े होंगे। संभवतः किसी कैंप में शरण लेने के लिए मजबूर हुए हों। उस उथल पुथल और अथाह भीड़ में कोई किसी को कैसे खोज सकता है? कोई भी समाचार नहीं दिया। अपने परिवार को ढूंढ पाए होंगे या नहीं? इतने दिन तक कोई भी सूचना न देने का क्या कारण हो सकता है? उन्हें नैनीताल का ही पता मालूम था। अब संपर्क का क्या सूत्र रह गया? यदि वे असफल होकर फिर नैनीताल पहुँचे या वहाँ से पत्र ही लिखें तो उनका पत्र दिल्ली आ सकना रामप्रकाश पर ही निर्भर करेगा। नैनीताल से चलते समय नैयर ने रामप्रकाश को कह दिया था, कोई भी पत्र आए तो वह दिल्ली के पते पर तुरंत भेज दे। रामप्रकाश और सुभद्रा वहाँ जाने कितने दिन रह पाए होंगे? नैयर के चलने से पहले वे लोग लुधियाना, अम्बाला चले जाने की बात कर रहे थे। नैनीताल की सड़कों पर और झील के किनारे एकांत में बैठकर वह चुपचाप उन स्थानों में पुरी की संगति को याद तो कर सकती थी। कनक का मन किसी से बोलने को ना चाहता था। कांता पति को अकेले जालंधर भेजने से डर रही थी। स्वयं भी साथ जाना चाहती थी। उसकी सास, माँ और पिताजी ने उसे समझाया, ऐसी हालत में तुम्हारे साथ जाने से नैयर को असुविधा बढ़ेगी। पंडित जी ने नैयर को कुछ दिन और ठहर जाने के लिए कह दिया था। कांता पति के अकेले चले जाने की संभावना से उदास थी। उसकी उदासी स्वाभाविक थी। उसे अपनी उदासी छिपाने की भी आवश्यकता नहीं थी, परंतु कनक अपनी उदासी का कारण सबके सामने कैसे कह सकती थी? घर में रहते समय उदासी को छिपाए रहने का एक ही उपाय था, अखबार पढ़ते रहना। वह अखबार उठाकर विज्ञापन, अदालती नोटिस, वांटेड के कॉलम पढ़ने लगती। जहाँ भी स्त्रियों के लिए नौकरी के अवसर की सूचना होती, ध्यान से पढ़कर सोचती, मैं क्यों न यत्न करूँ। पंडित जी आराम में पत्नी लड़कियों की असुविधा समझ रहे थे। कनक का मौन और चिंता भी उनकी दृष्टि में थी। बरसात का मौसम समाप्त हो रहा था। एक जोरदार छींटा चौथे पहर आ गया था। ऊब और उमस से बच सकने के लिए नई दिल्ली की ओर चले जाना भी संभव न था। पंडित जी अपने चारों ओर फैली उदासी को अनुभव कर रहे थे। बेटियों की असुविधा अनुभव करके वे हाथ की पंखी से हवा लेने उनके दिल बहलाव के लिए एक दो प्रसंग सुना देने के बाद बोले, हमारी बेटियाँ किसी मुसीबत में घबरा नहीं सकती। यह तो शेर बेटे हैं, वह क्या नहीं सह सकती। बाप दादों की कमाई जायदाद पर फूलना कीचड़ में पड़े घोंघे की तरह मोटा होते जाना है। That is a parasite life. Pandit ji अपनी उपमा पर कहका लगाकर हंस दिए और चश्मा उतारकर अपने कमीज के आंचल से साफ करने लगे। पंडित जी ने दिल्ली आकर नई चतुराई सीख ली थी।
किसी से आंख न मिलाना चाहते तो चश्मा उतारकर साफ करने लगते और आंखों को आधा मीच लेते। स्वयं दूसरों का चेहरा स्पष्ट न देख पाते तो विश्वास कर लेते कि दूसरे भी उनके चेहरे की असुविधा को नहीं देख पा रहे होंगे। पंडित जी सुनाने लगे, बेटा महेंद्र, तुम्हें तो बताया था ना, हमने तो देशराज के प्रेस में बीस रुपये महीने पर प्रूफ रीडर की नौकरी से काम शुरू किया था। उन्होंने फिर कहका लगाया, मानो बेटियों को बताना चाहते हो कि प्रत्येक कठिनाई पर हंसना चाहिए। उस ज़माने में जेल से लौटे हुए पॉलिटिकल आदमी को नौकरी कौन देता? देशराज भला आदमी था। मैं उस हालत में भी फुर्सत निकालकर कुछ लिख लेता था। रात तो अपनी ही थी, जवानी थी, स्पिरिट थी। मेरी वे इशारियाँ मजामीन की किताबें, मौजे ख्वाब, स्वप्न की लहरें, मखजन अदब ने शाया की थी। तीन बरस में मैंने मखजन अदब को चार किताबें दी। मौजे ख्वाब एक छोटा नावल, टीपू सुल्तान की ज़िंदगी के मुतल्लिक और दो अंग्रेजी नावलों के तर्जुमे। मेरे भाई, रॉयल्टी उस ज़माने में कौन देता? लोग शौक़ के लिए लिखते थे, इसलिए बेहतर लिखते थे। हाँ, मैंने मखजन अदब से हर किताब की डेढ़ सौ कापियाँ बतौर रॉयल्टी के ले ली। दूसरे बुक सेलरों से तबादले में दूसरी किताबें लेकर छोटी सी दुकान सूरत मंडी में खोल दी थी। फिर हफ्तावार देश संदेश रिसाला निकाला। उसे छपाने के लिए पहले सेकंड हैंड प्रेस खरीदा था। रफ्ता रफ्ता स्कूली किताबों की कुंजियाँ वगैरह बीस किताबें अपनी और दोस्तों की शाया की। प्रेस खड़ा कर दिया, मकान बनाया। कितना आरामदेह मकान था। ख्याल था अब हमारी बेटियां बेटे संभालेंगे तो ओफ, क्या तूफान आ गया है। देखो उसकी कुदरत। पंडित जी ने जोर से कहका लगा दिया। सब सिराजा बिखर गया। पंडित जी ने गदगद हंसी हंसते हुए चश्मा उतार लिया और कमीज के दामन से उसे और धुंधला करते हुए आंखें मीचे कहते गए, क्या खूब कहा है कन्नी बेटा, क्या नाम है उस शायर का? हाँ, मोमिन। मोमिन ने कहा है, सुनो बेटा महेंद्र, तुम भी सुनो कांता। पंडित जी तर्जनी उठाकर बोले, खाना बर्बादी के सदमे उसे पूछे बागबां। पंडित जी ने भावोन्मेष से आसन बदल लिया और आधे ही शेर को और ऊंचे स्वरों में दोहराया, खाना बर्बादी के सदमे उससे पूछे बागबां, तिनका तिनका सुनो महेंद्र जी, तिनका तिनका चुन के जिसका घर बने और टूट जाए। वाह वाह, क्या खूब कहा है, क्या गिला, बुलबुल खुदा से क्या गिला करती है। कनक को लग रहा था पंडित जी उसे विशेष रूप से सुना रहे हैं। यह भी समझ रही थी कि पंडित जी अपने दुख को दबाकर उनका हौसला बढ़ाने के लिए ही कह रहे हैं। यूं बोलने से उनके मन का गुबार निकलता था। कनक ने पंडित जी को और बुलाने के लिए कह दिया। बुलबुल खूब गिला करती है, खूब नाता होती है, शिकायत करती है, क्रंदन करती है। तमाम शायरी और है क्या, कोई शायर हम लोगों के नालों को लेकर भी शायरी करेंगे और फसाने लिखेंगे। पंडित जी गंभीर हो गए। बेटा, शायरी और फसाने अपनी जगह दुरुस्त हैं, लेकिन हम पस्त हिम्मत निरुत्साह क्यों हों? नैयर ने अनुभव किया, कनक का परिहास ठीक नहीं बैठा। बहुत हल्की हल्की फुहार अब भी पड़ रही थी। नैयर की माँ आंगन में आकर घने बादलों की ओर मुंह उठाई थी। उसने अपनी माँ को संबोधन कर लिया, माँ जी क्या है, अपने परमेश्वर को देख रही हैं? हाँ बेटा जी, अब इस उम्र में और किसे देखना है, वही सुनने वाला है, माँ ने उत्तर दिया। कंचन ने जीजा के कान के पास मुंह कर लिया। पिताजी ने सुन सके इसलिए धीमे से कहा, पूछिए पहले किसे देखा करती थी? अच्छा, बहुत पर लग गए हैं। नैयर ने आंखें तरेरी। क्या है? पंडित जी ने पूछ लिया। माँ जी, कंची कह रही है। नैयर पंडित जी को सुनाकर माँ से बोला। कंची ने जीजा को बोलने न देने के लिए उसको पिंडली पर जोर से चिकोटी काट ली। नैयर पिंडली को मलते हुए भी कंची को खिजाने के लिए बोला, माँ जी कंची कह रही है, कह दूं? माँ जी ने पूछ लिया, क्या कह रही है? उसने कंची को धमकाया, बता तू। बताइए। कंची ने और चूटी काटने का डर दिखाया। नैयर ने कंची को घूर माँ को उत्तर दिया, कह रही है पहले आप कह दूं? भगवान से कहिए बारिश से हम तंग आ गए हैं, अब वर्षा बंद करें, हमें क्यों परेशान कर रहे हैं। नैयर की माँ ने बादलों की ओर हाथ जोड़कर प्रार्थना कर दी, पिता परमात्मा जी अब बस करो। देख लीजिए बहन जी, आजकल के लड़के लड़कियों की समझ। पंडित जी ने नैयर की माँ को पंजाबी में संबोधन किया। इन लोगों को क्या मालूम है कि यह वर्षा कणक गेहूं की फसल के लिए कितनी ज़रूरी है। उसके हर रंग में मनुष्य की भलाई है। ठीक कह रहे हो भाई जी, माँ जी ने अनुमोदन किया। ये मुंडे कुड़ियाँ लड़के लड़कियाँ शहरों में जन्मे, शहरों में पले, इन्हें क्या मालूम फसलें क्या होती हैं, कहाँ होती हैं।
वर्षा फसल के लिए अच्छी है तो भगवान से कहिए खेतों में बरसाए। कनक बोल उठी, यहाँ शहर में बेघर बार बेसाया लोगों को भिगोकर बीमार करने के लिए, कीचड़ करने के लिए अपना पानी क्यों बर्बाद कर रहा है? उसे नहीं दिखता कि कणक का खेत हमारे सिर पर नहीं है। मॉडल टाउन में माली बगीचे में पानी देता था तो क्या हमें भी भिगो देता था? भगवान से तो माली ही समझदार था। ठीक कह रही हो माँ जी, नैयर सालियों को चिढ़ाने के लिए माँ के समर्थन में बोला। इन लोगों को क्या मालूम कणक क्या होता है। यह तो समझती हैं देहातों में पेड़ों पर चपातियाँ लगती हैं, किसी पेड़ पर डबल रोटियाँ लगती हैं। सुनिए, नैयर बात बताने के लिए सीधा होकर बैठ गया। एक बार कन्नी से मैंने पूछा, तूने कभी कणक का खेत देखा है? इसने जवाब दिया, हाँ, मैं एक बार मामा के यहाँ देहात में गई थी। वहाँ खेत में गई तो शेर आ गया, बहुत जोर से गरजने लगा, घुग्गू घू घुग्गू घू। तो मैं दौड़कर कणक के पेड़ पर चढ़ गई। ऑफ। नैयर कुछ तिल मिलाकर अपनी कमर मलने लगा। कनक ने पीछे से उसकी कमर पर खूब गहरी चिकोटी काट ली थी। क्या है, क्या है? पंडित जी ने नैयर की परेशानी का कारण पूछा। पिताजी, मालूम होता है खटमल बहुत हैं, नैयर ने कमर मलते हुए उत्तर दिया। अच्छा, अभी है, पंडित जी ने अनुमान प्रकट किया। दरारों में छिपे होंगे, एक बार फिर डीडीटी छिड़क देंगे, अभी डिब्बे में काफ़ी है। हाँ जी, बहुत बेईमान खटमल हैं, छिप कर काट लेते हैं। नैयर ने कनक और कंचन की ओर देखा। रात बहुत देर तक कोई न कोई हंसी मजाक चलता ही रहा कि माँ जी, कांता या पंडित जी चिंता की कोई बात आरंभ ना कर दे, इस विचार से नैयर और लड़कियां कुछ न कुछ बोलती ही रही। सब लोग नींद के लिए लेट गए थे। बिजली बुझा दी थी। खाटें पलंग कम और आदमी अधिक होने के कारण कनक को कभी कंचन, कभी माँ और कभी कांता के साथ लेटना पड़ता था। नींद का समय और अंधेरा होने के कारण मन ही मन चिंता करते रहने से किसी को खटकने का भय न था। जाने कौन सो गया था और कौन नहीं सोया था। कनक अपनी चिंता में थी। कनक को नैनीताल से दिल्ली आए आठ दिन हो गए थे। पुरी का कोई पत्र नहीं आया था। पुरी को नैनीताल से गए एक मास से अधिक हो चुका था। कनक सोच रही थी, इतने दिन में क्या पत्र लिखने के लिए एक बार भी अवसर नहीं मिल सकता? कुशल समाचार का छोटा सा पत्र तो कहीं से भी लिखा जा सकता था। क्या उनका परिवार बहुत अधिक कठिनाई में है? इतने समझदार हैं, कुछ न कुछ उपाय कर ही सकते हैं। नाराजगी का कारण हो भी क्या सकता है? क्या इस बात से नाराज हैं कि परिवार की कठिनाई के समय मेरे साथ थे? लखनऊ में अवस्थी जी को पत्र लिखा था, उसका भी कोई उत्तर नहीं आया।
कनक सोचती गई, पिताजी कठिनाइयों से परास्त न होने की बात कहते हैं। गरीबी से रहना कौन बड़ी कठिनाई है? अधिकांश लोग ऐसे ही रह रहे हैं। साथ की गली में लोग इससे भी बुरी हालत में हैं। कितनी स्त्रियां गली में ही चूल्हा जलाकर खाना पकाती हैं, गली में बैठकर कपड़े धोती हैं, गली में सोती हैं। अब हमारे लिए भी गरीबी ही है। यदि हम सदा से ऐसी ही स्थिति में होते तो पिताजी को वे अयोग्य क्यों जचते? बेचारे जाने कैसे दिन काट रहे होंगे। कनक का शरीर कांप गया। सोचा, कल राम प्रकाश को एक पत्र लिखकर अपने यहाँ पहुँच जाने का समाचार देगी और पूछेगी, कहीं से कोई पत्र तो नहीं आया? पोस्ती आदमी है, पत्र आया होगा तो रीडायरेक्ट करना भी भूल सकता है। मैं तो सदा से कुछ न कुछ काम करना ही चाहती थी। कनक ने बचपन से ही साहित्य और पत्रकारिता को गंभीरता से अपनाने की कल्पनाएं की थी। इस लक्ष्य के लिए उसे पिताजी ने भी प्रोत्साहित किया था। पुरी ने भी उसे इसी कार्य की दीक्षा दी थी। इसी कार्य में वह पुरी की सहधर्मिणी और सहकर्मिणी बन सकती थी। वह इस काम को अब नहीं तो कब करेगी? भाग्य को कौन जानता है। यदि जीवन अकेले ही बिताना पड़े तो भी उनका सिखाया काम करती हुई उनकी स्मृति में भी जिंदा रहूंगी। कनक अपने एकाकी कठिन से कठिन जीवन की कल्पना करती हुई सो गई। दिल्ली आकर पंडित जी के घर का ढंग बदल गया था। अब लड़कियां दिन चढ़े देर तक नहीं सोती रहती थी। ऐसा करने से माँ किसी को कुछ कहे बिना अकेले सब काम करने लगती थी। तीनों ने पंडित जी से और नैयर की माँ जी से उन्हें जल्दी छः बजे उठा देने के लिए अनुरोध कर दिया था। कंचन उठते ही रात के जूठे रह गए बर्तन मांजने लग गई। कांता नानों के और दूसरे लोगों के मैले कपड़े उठाकर नल के नीचे बाल्टी रखकर धोने लगी। कनक ने दुपट्टे से सिर नाक मुंह लपेटकर कोठरियों और आंगन में झाड़ू लगाना आरंभ कर दिया। फाटक की ओर से बजरंग के बोलने का स्वर सुनाई दिया, जैसे किसी को भीतर आने से रोक रहा हो। कांता ने पुकारा, कन्नी देखना तो कौन है? कनक दुपट्टा संभालकर फाटक की ओर गई। लौटी तो उसके साथ एक दुबली पतली पंजाबी लड़की भी थी। आगंतुक लड़की बाहों पर अखबारों का बोझ संभाले थी। लड़की ने कांता को बड़ी देखकर संबोधन किया, बहन जी आप लोग तो अखबार लेती होंगी, मैं रोज इसी समय दे जाया करूं। कांता ने विस्मय से अपना काम छोड़कर उत्तर दिया, हाँ हाँ बहन आओ बैठो तो। लड़की ने एक अखबार कनक को थमा दिया, अब किसी दूसरे से लेने की ज़रूरत नहीं है, रोज़ दे जाया करूँगी, उधार नहीं दे सकूँगी।
कांता की सास सामने आ गई थी। उसने लड़की को पुकारा, आ बेटी, जरा बैठ तो, तेरे घर बार कहाँ हैं, किनकी लड़की है, जरा बैठ तो। माँ जी, इन बातों से क्या लाभ है, मैं अखबार दे जाया करूँगी। पंडित जी ने तुरंत आगे बढ़कर लड़की को शाबाशी और आशीर्वाद दिया और अखबार का दाम उसके हाथ पर रख दिया। लड़की बिना रुके चली गई। लड़की की बात और चाल से स्पष्ट था कि वह पढ़ी लिखी मध्यवर्ग परिवार की थी। हम जैसी हमारी बहनें दौड़ दौड़ कर अखबार बेचने लगी। कांता ने धोती के आंचल से आंखें पोंछ ली। इसमें दोष क्या है? कनक बोल उठी, जरूरत हो तो मैं भी तैयार हूँ। शाबाश, शेर बेटी है। पंडित जी तर्जनी उठाकर गरज उठे, ये पंजाब की शेर बेटियां हैं, इस कौम को कोई नहीं मार सकेगा। Punjabis will survive. हमने देखा है बंगाल के अकाल में, बिहार के जलजले में, पूर्वी बंगाल के दंगों में, यूपी की बाढ़ों में जो लोग डिस्प्लेस भागने के लिए विवश हुए, उन्हें हाथ पसार कर मांगते ही देखा। यह है पंजाब की स्पिरिट, जीवट। पंडित जी चश्मा उतारकर कमीज से आंसू पोंछने लगे। सब चुप रहे। कांता सिर झुकाए कपड़े धोती रही। कंचन बर्तन मांजती रही। कनक ने सिर दुपट्टे में लपेट लिया। वह चुपचाप झाड़ू लगाने लगी। कनक ने रसोई में व्यस्त माँ से एक प्लेट में नमकीन परोठा और एक गिलास लस्सी पिताजी के लिए लाकर उनसे अकेले में बात की। पिताजी, मेरी इच्छा है मैं यहाँ किसी अखबार के दफ्तर में काम के लिए यत्न करूँ। पंडित जी ने स्वीकार कर लिया। हाँ हाँ बेटा, क्यों नहीं। गांधी जी कलकत्ता से पश्चिमी पाकिस्तान में शांति स्थापना का प्रयत्न करने के लिए आए थे, परंतु दिल्ली की अवस्था देख सुनकर उनका सिर दुख और लज्जा से झुक गया। भारत में शांति स्थापित किए बिना वे पाकिस्तान को क्या कह सकते थे। गांधी जी ने प्रण कर लिया, दिल्ली में पूर्ण शांति स्थापित किए बिना वे दिल्ली नहीं छोड़ेंगे। इसके लिए चाहे प्राण ही दे देने पड़े। कांग्रेस सरकार ने पूरे नगर में बहुत कड़ा सैनिक नियंत्रण लागू कर दिया था। उपद्रव की शंका होते ही उपद्रवकारियों को गोली चलाकर मार डालने का हुक्म दे दिया गया था। गढ़वाली और सिख पलटनों को बदलकर दूर दक्षिण की पलटन दिल्ली में तैनात कर दी गई थी। ये सिपाही उत्तर के हिंदू और मुसलमानों में कोई भेद न कर सकते थे। अधिकांश मुसलमान कैंपों में चले गए थे। दिल्ली न छोड़ना चाहने वाले मुसलमानों को उर्दू बाजार, अजमेरी गेट, हौज काजी के मोहल्लों में एकत्र कर सुरक्षा के लिए उन्हें कड़े सैनिक पहरे में घेर दिया गया था।
स्त्रियाँ और लड़कियाँ आवश्यकता के कारण गली बाजारों में आने जाने के लिए विवश थी। परस्पर परिचय न होने के कारण किसी को किसी का लिहाज न था। स्त्रियों से छेड़खानी की जाने पर स्वयं पंजाबियों में ही झगड़े हो जाते थे। कांता, कनक, कंचन बाहर जाती तो नैयर अथवा राजेंद्र के साथ ही जाती थी। नौ बजे के लगभग घर के लिए कुछ आवश्यक वस्तुएँ ले आने और जरा घूम आने के लिए कनक, कंचन और नैयर बाहर जा रहे थे। घर से निकलते ही कनक नैयर से बोली, जी आई, आप जालंधर जा रहे हैं, आज मेरा काम करा जाइए। यहाँ के बाजारों और रास्तों को जानती नहीं, दो चार अखबारों में पूछ कर तो देखें। नैयर और कनक सोच रहे थे किन अखबारों के दफ्तरों में जाकर बात करना उचित होगा। दिल्ली के पुराने जमे हुए सम्मानित अंग्रेजी, उर्दू और हिंदी के पत्रों के अतिरिक्त लाहौर के परोकार और सरदार ने भी एक मास पूर्व दिल्ली से प्रकाशन आरंभ कर दिया था। नैयर ने राय दी, पत्रकारिता को गंभीरता से अपनाना चाहती हो तो मेरी राय में किसी अंग्रेजी के पत्र में काम शुरू करो, चाहे कुछ मास अप्रेंटिस अवैतनिक भी रहना पड़े। कनक ने पूछा, क्यों? नैयर ने विचार प्रकट किया, ख्याल है अंग्रेजी पत्रों के दफ्तरों का वातावरण और क्षेत्र कहीं बेहतर होगा। उर्दू के पत्रों का स्तर बहुत थिथला लगता है। लेडीज़ के लिए उन लोगों की संगति क्या ठीक होगी? नैयर अंग्रेजी में बोला था। कनक ने भी अंग्रेजी में विरोध किया। नॉनसेंस। उसे संदेह हुआ। नैयर पुरी को लक्ष्य करके कह रहा था, मैं तो ऐसा नहीं समझती, ना मुझे अंग्रेजी पर अधिकार है, ना उसमें मेरी अभिव्यक्ति स्वाभाविक हो सकेगी। वह तर्क करने लगी, क्या अंग्रेजी द्वारा हमारे सर्वसाधारण तक पहुँच हो सकती है? I don't know, लेकिन बिक्री तो अंग्रेजी पत्रों की ही अधिक होती है, नैयर ने अपने विचार का कारण बताया। क्षमा कीजिए, कनक ने उत्तर दिया, यह तो विदेशी दासता से उत्पन्न विकृत स्थिति है। यदि सब अंग्रेजी पत्रों और दूसरी भाषाओं के पत्रों की बिक्री को अलग अलग देखिए तो अंग्रेजी पढ़ने वाले अधिक नहीं होंगे। मुझे तो अपनी भाषा में ही गति है। तुम जानो, नैयर ने बात समाप्त कर दी। नैयर कनक को सबसे पहले पैरोकार के दफ्तर में ले गया। पैरोकार के संपादक करमचंद जी कशिश से कनक का परिचय लाहौर के पुराने देशभक्त राजनैतिक नेता पंडित गिरधारी लाल की पुत्री के रूप में कराया। याद दिलाया, आठ नौ मास पूर्व पैरोकार के एक साप्ताहिक अंक में कनक की एक कहानी और एक अंक में उसका लेख प्रकाशित हुआ था। कनक की अन्य पत्रों में प्रकाशित रचनाओं का भी उल्लेख किया। उसकी पत्र में काम करने की इच्छा बताई। अवसर और सुझाव के लिए अनुरोध किया।
कशिश जी ने पंडित जी से पुराना परिचय प्रकट कर कनक से मिलकर प्रसन्नता प्रकट की। उसकी रचनाओं की प्रशंसा कर विश्वास दिलाया कि परोपकार उसकी रचनाओं का स्वागत करेगा, उसके लिए क्षेत्र बनाने में सहायता देगा। पंडित जी जैसे आदरणीय व्यक्ति की पुत्री के लिए वे सब कुछ करने को तैयार थे। लेकिन कशिश जी दोनों हाथों के पंजे परस्पर बांधे, कोहनियों को मेज पर टिकाकर रहस्य के स्वर में अंग्रेजी में बोले, तुम मेरी भी बेटी ही हो। सच कहता हूँ, पत्रों के दफ्तर शरीफजादियों के लिए मुनासिब जगह नहीं है। अपने आदरणीय भाई की बेटी को मैं उसके लिए कभी उत्साहित नहीं करूँगा। सब जवान मर्दों में एक लड़की का बैठना क्या उचित होगा? इन दफ्तरों में बहुत लूज टॉक, इंडिसेंट जॉक्स, अनर्गल प्रलाप और अभद्र परिहास चलते हैं। Not fit for a respectable girl. मेरी तो सलाह है तुम किसी गर्ल स्कूल में या स्त्रियों में दूसरा सामाजिक काम करो। कशिश जी ने सहसा हाथ मेज पर पटक दिया। मैं तुम्हें एक गुर बताऊं? I have an idea. उन्होंने चुटकी बजाई। तुम कैंपों में जाकर रिफ्यूजी स्त्रियों से मिलो, उनकी आप बीती सुनो और फिर विद ए लिटल इमेजिनेशन, कल्पना का पुट देकर उन्हें लिख डालो। मैं खुद उन्हें जरा इम्प्रूव, सुधार कर दूंगा। यह है असली काम टैलेंट, प्रतिभा का। पेपर के स्टाफ का काम क्या है? It is all routine work. मक्खी पर मक्खी मारने का काम है। हम तुम्हारी चीज़ें लगातार प्रकाशित करेंगे, विश्वास रखो। कशिश के दफ्तर से बाहर जाकर नैयर एक ही शब्द बोला, रोग, ठग। मेरे तो मन में आया था कह दूं। कनक ने जीजा का समर्थन किया। जहां उस जैसे लोग हैं वहां भलमनसाहत कैसे हो सकती है? दिल्ली के पुराने पत्रों के दफ्तरों में उत्साहवर्धक अनुभव नहीं हुआ। कहीं तीन चार नौजवान पहले से अवैतनिक अप्रेंटिस थे, कहीं काम सीखे सिखाए लोगों के लिए भी जगह न होने पर नए आदमियों को सिखाने का बोझ उठाने की अनिच्छा थी। सरदार के दफ्तर में सभी कुछ अस्थायी तौर पर जमा लिए गए जुगाड़ जैसा लग रहा था। कच्चे आंगन में टीन और तिरपाल डालकर छापे की मशीनें चालू कर ली गई थी। दूसरी मंजिल के एक चौड़े बरामदे में और पीछे के कमरे में दो छोटी एक बड़ी मेजें मामूली तख्ते जोड़कर बना ली गई थी। यही अखबार का दफ्तर बना था। एक कोने में पैकिंग के बक्से पर बिजली का पंखा रखा था। पंखा पूरे जोर से चल रहा था। छोटे मोटे पत्थर, रोड़े और लोहे के जंग लगे टुकड़े मेजों पर पेपर वेट के तौर पर पड़े थे। कमरे में दीवार के साथ टेलीप्रिंटर किट किट चल रहा था। सरदार के स्वामी और संचालक सत्यप्रकाश असीर दफ्तर में नहीं थे। नैयर ने मेज पर मुखिया की तरह बैठे मुख्य संपादक का काम निभाने वाले सेवाराम चरख को कनक का परिचय देकर संक्षेप में उसकी इच्छा बताई।
कामकाजी प्रौढ़ चरख की काम में विघ्न पड़ने से सामने जवान लड़की को देखकर भी प्रसन्न नहीं हुए। उन्होंने नैयर और कनक को बैठ जाने के लिए नहीं कहा। खाली कुर्सियाँ या कुर्सियों के लिए स्थान भी न था। चरख जी ने होल्डर हाथ में लिए नैयर की बात सुनी। होल्डर को दावत में खड़ा कर अपने लटकते होठों से रेंगते स्वर में बोले, हाँ हाँ ठीक है, पर हमारे यहाँ तो अपने पुराने आदमियों के लिए भी जगह नहीं है। अखबार का काम तो अक्सर रात में होता है। लड़कियाँ साहब आ रहे हैं, एक चपरासी ने सूचना दी। खद्दर का बुर्राक सफ़ेद ढीला कुर्ता, चूड़ीदार पजामा और नोकदार गांधी टोपी पहने, धूप का चश्मा लगाए एक सुडोल पुष्ट जवान को देखकर पचपन वर्ष के चरख जी और काम में व्यस्त दूसरे सब लोग उठ खड़े हुए। साहब जीने से कमरे में आए। वे तंग जगह में कोई चीज़ छू जाने से बचते हुए कमरे के बाहर बरामदे की ओर जा रहे थे। उन्होंने नैयर और कनक की ओर ध्यान दिया। काले चश्मे के कारण आंखों का भाव प्रकट नहीं था। नैयर ने उन्हें नमस्कार कर मुस्कुराहट से अंग्रेजी में पूछ लिया, मैं आपसे एक मिनट बात कर सकता हूँ? साहब कनक की ओर देखकर ठिठके, अंग्रेजी में उत्तर दिया, निश्चय निश्चय, ऊपर मेरे कमरे में आइए। ऊपर की मंजिल में छोटे से आंगन के दोनों ओर दो कमरे थे। एक कमरे में दो व्यक्ति एक मेज पर काम कर रहे थे। एक दूसरे के दरवाजे पर पर्दा लगी चिक टंगी थी। चिक के साथ छोटी पटिया पर लिखा था, एसपी असीर, एडिटर डायरेक्टर। चपरासी ने आगे बढ़कर चिक उठा दी। असीर ने कनक और नैयर को मार्ग दिया, आइए। छोटे कमरे के फर्श पर दरी थी। एक कोने में नए ढंग की पॉलिश से चमकती दराजदार मेज, तीन बढ़िया कुर्सियाँ, शेष भाग में चार छोटी आराम कुर्सियाँ और बीच में नीची गोल मेज। असीर ने अपने हाथ में थमे कागज चपरासी की ओर बढ़ा दिए। मैनेजर को दे आओ। उसने नैयर और कनक का अभिप्राय जानना चाहा। नैयर ने विस्तार से पंडित जी का और कनक का परिचय दिया, संक्षेप में अपना भी। जरा मुस्कुराकर कनक की पत्र में काम करने की इच्छा की बात कह दी। असीर ने कनक की योग्यता और उसके लाहौर के जीवन के संबंध में पूछा। याद दिलाया, आप शायद बयालीस तैतालीस के आंदोलन में भी भाग ले रही थी। दरअसल यह ही लोग तो सब कुछ कर रहे थे। वे कुछ देर मौन रहे। चश्मा उतारने पर उनके भरे हुए चेहरे पर जरा छोटी आंखों की तीव्रता प्रकट हुई। कनक को उसकी विचारपूर्ण मुद्रा से भरोसा हुआ।
अशीर खूब सोचकर अंग्रेजी में बोला, पत्र के काम में तो बहुत सी बातें आ जाती हैं। News editing, proof reading, columns, editorial. सच बात तो यह है कि यदि प्रूफ रीडिंग, न्यूज़ सिलेक्शन और एडिटिंग, ट्रांसलेशन तक रहना चाहती हैं तो जगह मुश्किल है। यह काम सीखे हुए बीसियों बेकार फिर रहे हैं। उसका लाभ भी क्या है? अगर उत्साह है और टैलेंट है, खैर आप तो फिक्शन राइटर हैं, पर इन कामों में आपकी टैलेंट समाप्त हो जाएगी। इन कामों में फंसोगी तो इन्हीं के लायक रह जाएंगी। मुझसे तो पिताजी ने ये सब काम अनुभव के लिए करवाए थे। याद रखिए, जर्नलिस्ट की टैलेंट का फील्ड अखबार का दफ्तर नहीं है। असली फील्ड तो बाहर है। असली चीज़ तो है स्थिति को गहराई से देख सकना, बात को ग्रास्प करना, पकड़ना और फिर बात कहने का ढंग, खबर बनाना, ओपिनियन पैदा करना। अगर यह आप करना चाहती हैं तो करिए। संसार प्रसिद्ध पत्रकारों में से मेरा मतलब है Gunther, Fischer, Ehrenburg, Paula, Hicks, Iqbal, इनमें से कौन पत्रों की नौकरी करता है? ये लोग दफ्तरों में बैठ जाएं तो समाप्त हो जाएं। असीर ने सिगरेट का टिन खोलकर पहले कनक की ओर बढ़ाया। शौक करती हैं? धन्यवाद, मैं स्मोक नहीं करती। असीर ने एक सिगरेट नैयर को देकर एक स्वयं लगा लिया। मैं ऐसा ही काम करना चाहती हूँ, आप अवसर दीजिए, सुझाव भी दीजिए, कनक ने अनुरोध किया। असीर ने दो कश लेकर स्वीकृति का संकेत किया। जरूर, मैं जरूर सहायता करूँगा। यह तो बहुत अच्छा अवसर है। नित्य ही घटनाएं हो रही हैं, समस्याएं हैं। गांधी जी यहाँ हैं, इसलिए खबरों का केंद्र भी यहाँ है। आपकी तरह सम्मानित स्थिति की सुदृढ़ नवयुवती की पहुँच सुविधा से सब जगह हो सकती है। मैं आपको सरदार के प्रतिनिधि का कार्ड दे दूंगा। आप जो देखें और भांप सकें उसे लिखिए। शरणार्थियों की समस्या भी है। हो सकता है पहले आपके लिखे में परिवर्तन और काट छांट की आवश्यकता हो। उसके लिए मैं हाजिर हूँ। मिस्टर चर्क हैं। कनक नैयर के साथ सरदार के दफ्तर से लौटी तो मन में उत्साह था। नैयर ने भी उत्साह बढ़ाया। यह आदमी यदि अवसर और सहायता देता रहे तो तुम्हें लाभ हो सकता है। कनक ने कश्मीरी गेट पर किताबों की बड़ी दुकान से एक पुस्तक खरीद ली, राइटिंग फॉर प्रेस। पंडित जी ने सुना तो स्वयं भी क्रियात्मक सुझाव दिए। तुम पेपर में अराउंड द मेट्रोपोलिस, नगर का चक्कर पढ़ा करो, टॉपिक्स एंड ट्रेंड्स को देखा करो।
कनक संध्या समय पंडित जी के साथ गांधी जी की प्रार्थना में गई थी। गांधी जी सहृदयता, सहिष्णुता और उदारता के प्रचार के लिए अपनी संध्या प्रार्थनाएं दिल्ली के भिन्न भिन्न भागों में कर रहे थे। प्रार्थना रेडियो और लाउडस्पीकरों द्वारा पूरे नगर में सभी जगह सुनी जा सकती थी, परंतु कनक गांधी जी के दर्शन और प्रार्थना के वातावरण को प्रत्यक्ष जानने के लिए उस संध्या पंडित जी के साथ करोल बाग गई थी। प्रार्थना के स्थान पर एक और कुछ बुर्कापोश मुसलमान स्त्रियां और कुछ मुसलमान मर्द भी थे। उन्हें सुरक्षा के लिए स्वयंसेवक घेरे हुए थे। श्रोताओं के लिए दरियां बिछी हुई थी, लेकिन अधिकांश लोग दरियों पर न बैठकर आसपास घूम रहे थे और क्रोध प्रकट कर रहे थे। प्रार्थना क्या ढोंग है, गांधी मुसलमानों का हौसला बढ़ाने के लिए आ रहा है। गांधी जी, उनकी पोतियों और उनके साथ के लोग चार मोटरों में आए। गांधी जी से गाड़ी से उतरते ही कुछ भक्त उनके चरण स्पर्श के लिए दौड़ पड़े। स्वयंसेवकों ने एक दूसरे के हाथ पकड़कर गांधी जी के चारों ओर घेरा डाल दिया और उन्हें भक्तों के आक्रमण से बचाया। गांधी जी के शरीर पर केवल कमर से घुटनों के ऊपर ही छोटी सी धोती थी, गर्दन झुकी हुई और चेहरा बहुत उदास था। उपस्थित लोगों में केवल वे ही बिना कपड़ों के थे, सबसे भिन्न। उन्हें पहचानने के लिए किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं थी। दुबला, गठीला, गहरा सांवला शरीर, सुडोल, सुरूप और सुवर्ण न होकर भी भव्य जान पड़ रहा था। कनक ने श्रद्धा का रोमांच अनुभव किया। गांधी जी को घेरे हुए स्वयंसेवकों ने शेष श्रद्धालुओं को रोककर मुस्लिम स्त्रियों के लिए रास्ता दे दिया। बुर्कापोश स्त्रियां गांधी जी के घुटनों से लिपट बिलख बिलख कर रो पड़ी। गांधी जी के नेत्रों में आंसू टपकने लगे। उन्होंने स्त्रियों के बुर्कों से ढके सिरों पर करुणा का हाथ रखकर अल्लाह ईश्वर का भरोसा करने के लिए कहा और प्राणपन से उनकी रक्षा करने का आश्वासन दिया। एक मुस्लिम स्त्री ने एक दूध पीता बच्चा गांधी जी के सामने करके रो रो कर बताया, यह यतीम हो गया है, इसके जवान माता पिता दोनों कत्ल हो गए हैं। गांधी जी ने बालक को हृदय से लगाकर उसके कल्याण के लिए ईश्वर से प्रार्थना की। गांधी जी और उनके साथियों ने गीता के श्लोकों में प्रार्थना आरंभ की। गीता के श्लोकों के पश्चात गुरु ग्रंथ साहब से वाणी पढ़ी गई। उसके पश्चात कुरान शरीफ से आयतों की तलावत शुरू हुई। बंद करो, गांधी मुर्दाबाद, हो हो हो, बंद करो, कुरान को बंद करो, गांधी मुर्दाबाद, कुरान नहीं पढ़ा जाएगा, हम नहीं पढ़ने देंगे। भयंकर कोलाहल मच गया। जान पड़ता था भीड़ सब कुछ रोंद डालेगी, तोड़ फोड़ डालेगी। प्रार्थना के लिए बैठे हुए बहुत से लोगों ने पुकारा, चुप रहिए, शांत रहिए, शेम शेम।
गांधी जी मौन निश्चल हो गए थे। उनका चेहरा अवसाद की प्रतिमा जान पड़ रहा था। उनके साथी भी मौन हो गए। कनक को भीड़ की अभद्रता असह्य हो रही थी। पंडित जी ने खेद और ग्लानि प्रकट की। Same same off. Gandhi ji ने दोनों हाथ जोड़कर भीड़ से शांत होकर सुनने के लिए अनुरोध किया। भीड़ क्रोध में उत्तेजना से उबल रही थी, परंतु गांधी जी के संकेत की अवहेलना ना कर सकती थी। सनई शनई शांति हो गई। भाइयों और बहनों, गांधी जी का संताप, करुणा और आत्मविश्वास से भरा स्वर सुनाई दिया। इस दुख और मुसीबत में हमें भगवान पर विश्वास ही सहारा दे सकता है। ईश्वर या अल्लाह तो एक है, उसे किसी भी धर्म की पुस्तक से याद करने में क्या ऐतराज और क्रोध हो सकता है? हम कुरान की आयतें हरगिज नहीं सुनेंगे। भीड़ से कुछ लोगों ने क्रोध से आपत्ति की। इन आयतों को पढ़कर हमारे हजारों भाइयों का कत्ल किया गया है। इन आयतों को पढ़ने वालों ने हमारी माँ बहनों पर बलात्कार किया है। आप अहिंसा और किसी का दिल न दुखाने का उपदेश देते हैं। आप ये आयतें सुनाकर हमारे भाइयों और बच्चों के कत्ल और हमारी माँ बहनों की बेइज्जती की याद दिला रहे हैं। हमारे दिलों को दुखा रहे हैं। हम इसे हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। बोलने वालों के चित्कार में पीड़ितों का क्रोध प्रतिशोध के लिए हुंकार रहा था। यह हुंकार क्रोध और पीड़ा का चित्कार था। भीड़ स्तब्ध हो गई। विघ्न डालने वालों के प्रति शेम शेम पुकार कर ग्लानि प्रकट करने वाले भी स्तब्ध रह गए। कनक मूढ़ता अनुभव कर रही थी। उसके मस्तिष्क में अन्याय के विरोध, प्रतिहिंसा की सहिष्णुता का द्वंद्व उठ खड़ा हुआ। इसका क्या उत्तर है? क्या समाधान है? वह आशा से गांधी जी की ओर टकटकी लगाई थी। गांधी जी निर्भय स्वर में बोले, कुछ भाइयों को कुरान शरीफ की आयतें पढ़ी जाने में आपत्ति है। मैं उनके दिल नहीं दुखाना चाहता, लेकिन अगर प्रार्थना में मैं कुरान शरीफ की तलावत नहीं कर सकता तो प्रार्थना में दूसरी धर्म पुस्तकों का भी पाठ नहीं करूँगा। कोई ज़रूरत नहीं, बेशक मत करो, भीड़ ने उपेक्षापूर्ण विरोध में ललकारा। मैं अपने हिंदू और सिख भाई बहनों से इंसानियत के नाम पर प्रार्थना करता हूँ, गांधी जी भीड़ के शांत हो जाने पर बोले। दिल्ली में मौजूद सब मुसलमान भाई और बहनें हमारी और हिंद सरकार की अमानत हैं। अगर उनका रोम भी दुखता है या उनके लिए किसी किस्म का खतरा रहता है तो यह हमारा सबसे बड़ा अपराध होगा, हमारे लिए निहायत शर्म की बात होगी। पाकिस्तान में अब भी हजारों हिंदू काटे जा रहे हैं, उन्हें लूट कर नंगा करके निकाला जा रहा है। आपको उनका कोई दर्द नहीं है? आप वहाँ क्यों नहीं जाते? विरोधियों ने ललकारा।
गांधी जी ने हाथ जोड़कर सुनने का अनुरोध किया। मेरे दिल में पाकिस्तान में मारे जाने वाले और पाकिस्तान से निकाले जाने वाले अपने भाई बहनों के लिए भी उतना ही दर्द है। मैं पाकिस्तान जाना चाहता हूँ और जाऊँगा। मैं कायदे आजम के सामने हाथ जोड़कर दया और शांति के लिए प्रार्थना करूँगा। मैं उनसे कहूँगा कि इस कत्ल और खून को बंद कराए, अमन कायम कराए। हिंदू भाई बहनें फिर अपने घरों में लौटकर शांति से निर्भय रह सकें, लेकिन उससे पहले यहाँ से गए मुसलमानों का लौट आना ज़रूरी है। जब तक दिल्ली और हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए खतरा मौजूद है, मैं किस मुंह से पाकिस्तान गवर्नमेंट पर कल्लो खून और बदअमनी के लिए दोष लगा सकता हूँ? किस मुंह से उन्हें शांति कायम करने के लिए कह सकता हूँ? मैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों जगह शांति और अमन कायम करने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा रहा हूँ। लौटते समय कनक का मन क्षुब्ध था। पंडित जी मौन, सिर झुकाए चल रहे थे। कनक गर्दन झुकाए पिता के साथ चलते हुए सहसा बोल उठी, बदले से तो शत्रुता का अंत नहीं हो सकता। पुरी जी ने यही बात मार्च में लिखी थी और उन्हें नौकरी से हटा दिया गया था। बिल्कुल ठीक है बेटी, पिता स्वीकार कर मौन रह गए। असीर चौथे पहर अपने दफ्तर में मौजूद थे। उन्होंने कनक का लेख लेकर उसे आराम कुर्सी पर बैठकर प्रतीक्षा करने के लिए कह दिया। वे प्राय दस मिनट व्यस्त रहे, फिर घंटी का बटन दबाया। चपरासी के भीतर आने पर उन्होंने हुक्म दिया, यह कागज मैनेजर को, यह एडिटर को। असीर कनक की ओर घूम गए। उसके लिखे कागजों को गिनकर बोले, चार मिनट और पढ़ने लगे। अशीर ने कनक का लिखा पढ़कर घंटी बजा दी। चपरासी के आने पर बोले, चाय, और अपनी कुर्सी पर आ बैठे। शैली आपकी बहुत जोरदार है, असीर अंग्रेजी में बोले, परंतु दृष्टिकोण ठीक नहीं। यह गलत राजनीति है। हिंदुओं के लिए यह आत्मघात का दृष्टिकोण है। गांधी के कारण हम लोग बहुत हानियां उठा चुके हैं। कनक ने हाथ के छोटे रुमाल को हथेलियों में दबाकर असीर को अप्रसन्न न करने के लिए कुछ सोचकर अंग्रेजी में ही कहा, मैंने तो मानवता का दृष्टिकोण लिया है। मैंने स्वयं उन स्त्रियों को बिलख बिलख कर रोते देखा है। गांधी जी की आंखों से आंसू गिर रहे थे। कितने हजार हिंदू स्त्रियां उन बुर्कापोश स्त्रियों से बुरी हालत में कैंपों में मौजूद हैं। उन्हें रहने के लिए कोई जगह चाहिए या नहीं? कल यही औरतें और इनके भाई पाकिस्तान मांग रहे थे। क्या गांधी को नहीं मालूम? जहां वह सहिष्णुता का उपदेश दे रहा था, उसी करोल बाग में मुसलमानों ने मशीन गनों और स्टेन गनों से हिंदुओं पर हमला किया था। डॉक्टर नीलांबर जोशी उसी का करोल बाग में कत्ल हुआ है। गांधी को डॉक्टर जोशी याद नहीं आया?
नीलांबर जोशी हिंदुस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सर्जन, दुनिया के गिने चुने पाँच दस सर्जनों में मशहूर सर्जन। उसका कत्ल मानवता का कत्ल नहीं है। और किसने मारा नीलांबर को? किसी अनजान बेसमझ आदमी ने नहीं, खुद एक मुसलमान डॉक्टर ने, जो उसके ही अस्पताल में काम कर रहा था। यह है इस्लाम की तहजीब और इस्लाम की मानवता। वह मजहब जो हर गैर मुस्लिम को कत्ल करना मजहबी फ़र्ज़ समझता है, जिसने मजहबी फ़र्ज़ के नाम पर श्रद्धानंद, लेखराम, राजपाल का कत्ल किया, गांधी उनके लिए सहिष्णुता का उपदेश देता है। यह नई बात नहीं है। संस्कृति और मानवता के तो यह लोग हमेशा दुश्मन रहे हैं। कोई भी पुराना मंदिर जाकर देख लो। वे तो बीती हुई बातें हैं। मेरा अभिप्राय है कि उन स्थितियों से हम आगे बढ़ चुके हैं। हिंदू मुस्लिम छोड़कर मानव की भी तो। असीर के माथे पर बल पड़ गए। पूछ लिया, तुम कम्युनिस्ट हो? नहीं, मैं कम्युनिस्ट नहीं हूँ। कैसे ख्याल आया आपको? पीसी जोशी, कम्युनिस्टों का लीडर, गया था ना परसों गांधी के पास। कह रहा था हम होमगार्ड बनाकर मुसलमानों की रक्षा करेंगे। पहले इन लोगों ने बयालीस में गद्दारी की, फिर जिन्ना का समर्थन किया, अब गांधी के होमगार्ड बनेंगे। चपरासी ने एक किश्ती में चाय और दो प्याले लाकर तिपाई पर रख दिए। असीर ने जेब से चाबी निकालकर चपरासी की ओर फेंक दी। चपरासी ने अलमारी से बिस्कुटों का पैकेट निकालकर ट्रे में रख दिया। मैं चाय बनाऊं आपके लिए? कनक ने पूछा। यह तो आपका प्रिविलेज, अधिकार है, अपने लिए भी। असीर चाय का घूंट भरने लायक होने की प्रतीक्षा में फिर अंग्रेजी में बोले, आपकी शैली में रिपोर्टिंग के बजाय फिक्शन का, विवरण के बजाय कथा का रंग ज़्यादा है, या भावुक नवयुवती का भावोन्मेष। असीर मुस्कुरा दिए। जी, मेरी तीन कहानियाँ प्रकाशित हो चुकी हैं। जयपुरी जी ने भी बहुत पसंद की थी। मैंने उनसे ही लिखना सीखा था। जयपुरी, वह पैरोकार वाला, सचमुच बहुत अच्छा लिखता था, जानता हूँ। क्या यहाँ दिल्ली में ही है? कनक ने आतुरता से पूछा। मालूम नहीं, किसी अखबार में ही होगा। If alive. कनक को बहुत बुरा लगा, मौन रह गई। असीर चाय पीते हुए फिर समझाने लगे, कहानी की बात दूसरी है, उसमें यह सब चल सकता है, परंतु पत्र का काम तो जनमत तैयार करना है। आपकी लिखी घटना को छापेंगे, लेकिन दूसरी तरह। कल सरदार में देखिएगा। असीर ने चपरासी हरबंस को पुकारा और आदेश दिया, यह कागज चरखची को दे आओ, मेज पर से एक स्लिप और कलम दो।
असीर ने स्लिप पर दो लाइनें लिखकर कनक के लेख के साथ चपरासी को थमा दिया और पाँच का नोट चपरासी की ओर बढ़ाकर कहा, एक टिन गोल्ड फ्लेक ले आना। असीर चाय पीते हुए बोले, आप तो सिविक प्रॉब्लम्स, नागरिक समस्याओं को लीजिए। आप जैसी एजुकेटेड और स्मार्ट यंग लेडी के लिए तो बहुत स्कोप है। आप ऑफिशियल सर्कल में गवर्नमेंट न्यूज़ पर ध्यान दीजिए। मैं आपको इंट्रोड्यूस, जान पहचान करवा सकता हूँ। क्या राय है? आपकी बड़ी कृपा होगी। आपके लिए एक प्याला और बना दूँ? ज़रूर, अपने लिए भी। असीर के लिए चाय बना कनक ने क्षमा चाही, मेरे लिए काफ़ी हो गई। असीर ने दूसरा प्याला समाप्त किया तो कनक ने कहा, अब आज्ञा दीजिए, बहुत दूर जाना है, देर हो जाएगी। मकान कहाँ लिया है? फैज बाजार के पीछे की गली में है। आपका टाइम मैं पूरा कर दूंगा, मुझे नई दिल्ली जाना है। I will give you a lift. आपको व्यर्थ परेशानी होगी। Not at all. आपके पिताजी का प्रेस था ना? जी हाँ, सब रह गया ग्वाल मंडी में ही। हम तो सब ले आए, लेकिन आसान नहीं था। एक हज़ार रुपया देना पड़ा पुलिस को, वरना तीस चालीस हज़ार की मशीनें चली जाती। इस जगह के लिए भी पाँच हज़ार पगड़ी दी है और एक सौ रुपया माहवार किराया। देख लीजिए जगह, यह है हिंदू भाइयों की मेहरबानी। डैम राटन्स का। चपरासी सिगरेट का नया डिब्बा ले आया था। असीर ने डिब्बे का ढक्कन घुमाकर काटा। एक सिगरेट ऊपर उठाकर कनक की ओर बढ़ा दिया। पहला सिगरेट आप लीजिए, it is always the best. Kanak को अच्छा नहीं लगा। तीन दिन पहले वह सिगरेट न पीने की बात कह चुकी थी। परिस्थिति के अनुसार शिष्टाचार की मुस्कान से क्षमा मांगी। थैंक यू, मैं नहीं पीती हूँ। रियली? कभी भी नहीं? कंपनी में या चाय के बाद भी नहीं? असीर ने सिगरेट सुलगा लिया। जी नहीं, कभी ट्राई नहीं किया। ट्राई करने में हर्ज भी क्या है? यहाँ तो अपर सोसाइटी में लेडीज़ को अक्सर पीते देखा है। Now it is quite common. अब तो साधारण बात है। दो महीने में कितना चेंज आ गया है। पुराने बंधन और आधार रहे ही नहीं। नई दुनिया में नए व्यवहार आ रहे हैं। सबसे बड़ी ज़रूरत और जिम्मेदारी है अपने कदम जमा सकना। सचमुच बड़ा कठिन स्ट्रगल है। हरबंस, असीर ने चपरासी को फिर पुकार कर कहा, मैनेजर साहब से कहो डाक देंगे, हम जाएंगे। असीर ने पाँच मिनट में टाइप किए हुए पत्रों पर नज़र डाली, दस्तखत दिए और कनक के साथ नीचे उतर गए।
सड़क पर टांगे मोटरों की बहुत अधिक भीड़ थी। पैदल चलने वाले इतने थे कि फुटपाथ पर समा ही नहीं सकते थे। कनक बार बार सिहर उठती थी, यह आदमी गाड़ी के नीचे आया या गाड़ी इस ट्रक के नीचे आई। असीर गाड़ी को बिना झिझक तेजी से घुमाते बचाते चले जा रहे थे। कनक को प्रशंसा में कहना पड़ा, आप तो बहुत कॉन्फिडेंस, विश्वास से ड्राइव करते हैं। मार्वलस, चमत्कार। इतनी स्मूथली, सरलता से गियर बदलते हैं, पता ही नहीं लगता। यू ड्राइव, तुम भी चला लेती हो? नो नो, हमारे यहाँ गाड़ी नहीं थी, बहन जी की गाड़ी में जरा सीखा था। सड़क बिल्कुल सूनी हो तब भी डर लगता है। आप तो हमारे लिए सोसाइटी न्यूज़ और सोसाइटी गॉसिप्स ढंग की चीज़ें लिखिए, आपको मैं इंट्रोड्यूस करवा दूंगा। असीर बात भी करते जा रहे थे। उन्होंने कनक को फैज बाजार में उतारा तो और कुछ लिखकर लाने के लिए याद दिला दिया। असीर से पहली मुलाकात में कनक ने जो उत्साह और आशा पाई थी वह पाँच छः सप्ताह के अनुभव से क्षीण होती जा रही थी। सरदार में उसके पांच लेख छप चुके थे। करोल बाग में गांधी जी की प्रार्थना पर लिखे लेख में उसकी घटनाओं और वर्णन की शैली को लेकर निष्कर्षों को बिल्कुल बदल दिया गया था। शरणार्थियों की अवस्था पर लिखे लेख ठीक से छप गए थे, परंतु कनक के नाम के स्थान पर अज खास नामानिगार विशेष संवाददाता द्वारा छापा गया था। इस काम के परिश्रमिक के लिए वह असीर की सज्जनता पर ही भरोसा किए थी। कनक को असीर का अधिकाधिक निसंकोच होते जाना भी अच्छा नहीं लग रहा था। बार बार इनकार कर देने पर भी सिगरेट ऑफर करने का आग्रह, जीना उतरते या चढ़ते समय सहारा देने के लिए कमर पर हाथ रखने लगता। कनक को संकोच और गिलगिली सी अनुभव होती थी, जैसे छिपकली या मकड़ी शरीर को छू रही हो। कनक अपने विचार में निधड़क थी, उसे रूढ़ियों की परवाह नहीं थी। असीर के साथ चेम्सफोर्ड क्लब में जाने पर उसे लगा अभी तक वह बहुत संकीर्ण जगत में थी। उसे ऊंचे स्तर के लोगों के विचारों और व्यवहारों का परिचय न था। सिगरेट और ड्रिंक्स, शराब तो सत्कार की साधारण वस्तुएं हैं। इन्हें स्वीकार कर लेने में स्त्रियों और पुरुषों के लिए भिन्न भिन्न मान्यताएं क्यों हों? बातचीत करते समय पुरुषों के स्पर्श से सकुचाना या आंखों और होठों से भाव भंगिमा प्रकट न कर सकना फूहड़पन नहीं तो क्या है? वह ड्योढ़ी और गली के संसार में सीमित रहने वाली स्त्रियों की अपेक्षा अपने आप को स्वतंत्र और समर्थ समझती थी। इस स्तर के सम्मुख उसे अपनी न्यूनता जान पड़ी। कनक उस संध्या क्लब में सुनी बातचीत के कारण सांप्रदायिक सहिष्णुता अथवा भारत में मुसलमानों के अधिकार अथवा उनके लिए समस्थान की समस्या पर गहरी उलझन में पड़ गई थी।
क्लब के वातावरण में बहुत उत्तेजना थी। कश्मीर, बारामूला, पाकिस्तान, उड़ी, पट्टन आदि शब्द गूंज रहे थे। मिस्टर सिन्हा ने गांधी जी के प्रति क्रोध से उबलकर इतने जोर से मेज पर हाथ मारा था कि गिलास गिरते गिरते बचे थे। उन्हें क्रोध था कि ऐसे संकट की अवस्था में गांधी जी मुसलमानों को दिल्ली और भारत में से न निकालने देकर देश के गले पर छुरी चला रहे हैं। वे बोले, अगर हमारी सेना ने बारामूला पर पाकिस्तान की मैकेनाइज्ड यंत्र सज्जित सेना को रोक न लिया होता तो श्रीनगर पर निश्चय पाकिस्तान का कब्जा हो जाता। मेजर सोनी कह रहा है कि ब्रिटिश अफसर पाकिस्तान आर्मी और रेडर्स आक्रमणकारी भीड़ को खुलेआम कमांड कर रहे हैं। ऐसी हालत में अगर यहाँ मुसलमान सबोटाज करने लगे तो मुसलमान तो यहाँ केवल अवसर की प्रतीक्षा में है। सबोटाज? असीर बोला। सबोटाज क्या? ये लोग तो कू सहसा विप्लव से दिल्ली पर कब्जा करने के प्लान बनाए हुए थे। उनके घरों से फौजी बमों, राइफलों, मशीन गनों के जखीरे पकड़े गए हैं। सरदार पटेल ने गांधी को सबूत दिए हैं, पर वह मानता ही नहीं। पटेल बिल्कुल ठीक कहता है, हम ओवरनाइट नेशनलिस्ट, रात भर में राष्ट्रवादी बन जाने वाले मुसलमानों का भरोसा कैसे कर लें? मिसेज बलूजा ने एक कश खींच धुआं छोड़ देने के लिए गहरे रंगे होंठ खोलकर अपने मोती जैसे दांतों की झलक दिखा दी और पेंसिल से बनी भवें उठाकर बोली, yes, how dangerous, isn't it? उसने अपना सिगरेट सिन्हा के धुएं की तार छोड़ते सिगरेट के समीप एस्ट्रे पर रख दिया और छोटे गिलास से शेरी का अंतिम घूंट ले लिया। असीर ने समीप से जाते बैरे को कह दिया, एक शेरी और। फिर बैरे को रोककर मिसेज बलूजा से पूछ लिया, या छोटा विस्की? Why not? अच्छा चलने दीजिए, आपका साथ दूंगी। मिसेज बलूजा हंस दी और बोली, गांधी तो हम लोगों को मरवा डालने पर तुला है, जानते हैं कनाट प्लेस वाले मामले में। अजी वह तो इस बात पर तुला बैठा था, सरकार रिफ्यूजियों को निकालकर मस्जिद को फिर से बनवा दे। यह तो पटेल की हिम्मत है, उसने मामला रफा दफा कर दिया। We can't depend on Gandhi. Sinha ने एस्ट्रे से सिगरेट उठाया तो उसके हाथ में मिसेज बलूजा का सिगरेट आ गया। सिगरेट का लिपस्टिक से रंगा सिर लाल दिखाई दे रहा था। कनक भूल सुझा देने को ही थी कि देखा उसकी आंखें मिल गई थी। मिसेज बलूजा के होठों पर मुस्कान आ गई थी। कनक चुप रह गई। असीर ने क्रोध प्रकट किया, इस समय हजारों रिफ्यूजी मस्जिदों, मकबरों में, मस्जिदों में क्या पुराने किले के खंडरों में भी जहां गीदड़ और चमगादड़ भरे रहते थे, सिर छिपाए हैं।
गरीबों ने कब्रें उखाड़ उखाड़ कर किसी तरह सिर पर साया बनाया है। गांधी कहता है, मस्जिदों मकबरों से सबको निकाल दो। लोगों की जान बचाना ज़रूरी है कि उजाड़ खाली पड़ी मस्जिदों को सिजदा करना ज़रूरी है। गांधी को मुसलमानों के फिनेटिक सेंटिमेंट का ख्याल है, हिंदुओं की जान का कोई ख्याल नहीं। मिसेज बलूजा ने नए गिलास से घूंट भरा तो असीर और सिन्हा ने भी उसका साथ दिया। मिसेज बलूजा ने घूंट भरकर कहा, हिंदुओं को तो पटेल ही बचाए हैं, गांधी और नेहरू तो हमें मरवा डालते। असीर ने व्यंग्य मुस्कान से समर्थन किया, अरे भाई, नेहरू को मुसलमानों के लिए सहानुभूति होनी ही चाहिए, उसी कल्चर में पला है। सिन्हा फिर उत्तेजित हो गया। खबर रोक दी गई। इसने पूर्व बिहार में मुसलमानों को ख़त्म करने वालों पर हवाई जहाज़ से बम गिरवाए हैं। सैकड़ों हिंदू मारे गए हैं। मैं कहता हूँ, सिन्हा ने फिर मेज पर हाथ पटका। गांधी पूर्वी बिहार में जाकर देखे, जिंदा लौट आए तो कहना। उसके एजेंटों को पनाह दे रहे हैं। मुसलमान का मजहब ही ऐसा है, वह कभी नेशनलिस्ट और पेट्रियाटिक, राष्ट्र और देश का भक्त हो ही नहीं सकता। मैंने खुद हसरत मोहानी को कानपुर के आम जलसे में ऐलान करते सुना है। इनके इकबाल ने क्या कहा है? असीर ने टोक दिया, मुस्लिम हैं हम, वतन सारा जहां हमारा, क्या वे हिंदुस्तान को छोड़ेंगे? कनक का मन यह बातें सुनकर बहुत भारी हो गया। राष्ट्र विरोध को कैसे सहा जा सकता था? राष्ट्र के लिए संकट था। राष्ट्र के प्रति जोखिम नहीं सही जा सकती थी। जोखिम के प्रति सतर्क होने का विरोध कैसे किया जा सकता था? क्लब से लौटने से पहले असिर ने सिन्हा से कनक का परिचय देते समय अधूरी छोड़ी बात को फिर उठाया। कनक जी की कलम में बहुत जोर है। पंजाब के बहुत पुराने क्रांतिकारी आदरणीय राजनैतिक कार्यकर्ता की पुत्री हैं। इनका बहुत नुकसान हुआ है। मकान और बहुत बड़ा प्रेस लाहौर में रह गए हैं। सरदार में इनके छः सात कनक जी कितने छः मजमून शाया हुए हैं। लोगों ने बेहद पसंद किए हैं। सर्टनली इनकी हेल्प करना तो हमारा फ़र्ज है, सिन्हा ने स्वीकार किया। पंडित गिरधारी लाल जी राजनीतिक कारणों से भी सिद्धांत से च्युत हो जाना उचित नहीं समझते थे। वे राजनीति को क्षणिक और सिद्धांत को स्थायी समझते थे। वे गांधी जी और पंडित नेहरू की नीति के समर्थक थे। उनका कहना था, जब इंडिया को सेक्युलर स्टेट, धर्मनिरपेक्ष राज्य माना है तो प्रजा में हिंदू मुस्लिम के आधार पर भेद करने की, मुसलमानों को बर्दाश्त न करने की पॉलिसी असूलन गलत है। हम ट्रेटरों, देशद्रोहियों को बर्दाश्त नहीं करेंगे, लेकिन मजहब से ट्रेटर का इम्तियाज़ निर्णय गलत बात है। हिस्ट्री में क्या हिंदू ट्रेटर नहीं हुए? यह मजहबी इस्तेआल का जहर मुल्क को ख़त्म कर देगा। मेरे भाई, अभी से सिखिस्तान की बातें सुनाई देने लगी हैं। खुदा जाने आइंदा क्या होगा। अगर मजहब को पॉलिटिक्स की बुनियाद बना लिया गया तो सिख, आर्य समाजी, सनातनी, जैनी सब अलग हक मांगेंगे। मेरे भाई, मैंने तो पंजाब में सनातनियों और आर्य समाजियों को भी एक दूसरे के सिर तोड़ते देखा है। कनक को पिता का दृष्टिकोण ठीक जंचता था। मन में आता, इस समय पुरी जी यहाँ होते तो किसी पत्र में इस समस्या पर बहुत अच्छा प्रकाश डाल सकते थे। कनक के मन में पुरी की स्मृति बहुत उग्र रूप से जाग उठी थी। लखनऊ में अवस्थी जी के नाम लिखे पत्र का उत्तर उसे मिल गया था। उत्तर मिसेज पंत ने दिया। कुछ ही पंक्तियाँ थी, परंतु सांत्वनापूर्ण थी। आपके पहले पत्र का उत्तर हमने नैनीताल के पते पर दिया था, शायद आपको मिला नहीं। आप यहाँ आएंगी तो जो भी संभव होगा किया जाएगा। आप आएँ तो हमारे यहाँ ही ठहरें। कनक को चिंता हो गई। लखनऊ से पहुँचा उत्तर रामप्रकाश ने रीडायरेक्ट नहीं किया। शायद पुरी जी का भी पत्र आया होगा और उसने रीडायरेक्ट नहीं किया। उस पत्र में उन्होंने अपना पता ज़रूर लिखा होगा। उत्तर न पाकर अब वे क्या लिखेंगे? कनक ने उतावली में एक पत्र नैनीताल के पोस्टमास्टर को लिख दिया कि विमल विला के पते पर कोई पत्र आया हो तो नया हिंद प्रेस दिल्ली के पते पर भेज दें। कनक ने विचार भेद के कारण दिल्ली में पत्रकारिता के क्षेत्र में अपने लिए स्थान न देखा और लखनऊ में अवसर की आशा पाई। उसने पिताजी से लखनऊ चले आने की बात की। पंडित जी ने सिद्धांत रूप से कनक के विचार का विरोध न किया, परंतु धैर्य से दिल्ली में ही यत्न करने की सलाह उसे दी। बेटा, डेढ़ महीना होता ही क्या है? लोग जो डेढ़ साल अप्रेंटिस रह जाते हैं तब कहीं जाकर जगह मिलती है। Life is a struggle. बुधवार पाँच नवंबर उन्नीस सौ उनचास के पत्रों में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का एक वक्तव्य प्रकाशित हुआ था। हमारे राज्य में हिंदू मुसलमान दो पृथक जातियां अथवा राष्ट्रों के सिद्धांत में विश्वास करने वाले लोगों के लिए स्थान नहीं है। किसी व्यक्ति को मुसलमान होने के कारण राज्य से निकाल देने का प्रश्न नहीं उठाया जा सकता और न अपने आप को भारतीय न समझने वाले व्यक्तियों को देश में रहने दिया जा सकता है। मुख्यमंत्री ने पाकिस्तान सरकार के एक तार का भी उल्लेख किया था। पाकिस्तान सरकार ने उत्तर प्रदेश सरकार से एक तार द्वारा राज्य में मुसलमानों की स्थिति के विषय में पूछा था।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का उत्तर था, उत्तर प्रदेश की स्थिति के विषय में प्रश्न करने का अधिकार उत्तर प्रदेश की जनता को है अथवा भारत सरकार को है, अन्य किसी देश को नहीं। पाकिस्तान ने कश्मीर पर आक्रमण कर दिया है। ऐसी अवस्था में हम उनके किसी प्रश्न पर ध्यान देने के लिए तैयार नहीं हैं। मुस्लिम लीग के डिप्टी लीडर मिस्टर लारी का भी वक्तव्य था, जिस मुस्लिम लीग के प्रधान मिस्टर मोहम्मद अली जिन्ना थे, उस मुस्लिम लीग का अब भारत में कोई अस्तित्व या अधिकार शेष नहीं है। पंडित जी को ये बयान बहुत पसंद आए। वे उत्तर प्रदेश के लोगों के गंभीर स्वभाव की प्रशंसा करने लगे। कनक ने तुरंत लखनऊ जा सकने की अनुमति मांगी। पंडित जी ने कह दिया, बेटा ऐतराज कुछ भी नहीं है, पर यह जरा सोचने समझने की बात है। इस एतवार महेंद्र जालंधर से आएगा, उसकी भी राय ले लें, जल्दी क्या है। बिहार, उत्तर प्रदेश और दिल्ली के नेशनलिस्ट मुसलमानों के एक प्रतिनिधिमंडल ने बिड़ला भवन में गांधी जी के समीप आकर दुहाई दी थी कि मुस्लिमों का पाकिस्तान भेजा जाना रोक दिया जाए, सरकार उनके भारत में ही निर्भय होकर रहने का प्रबंध करे। गांधी जी ने इस संबंध में अपनी संध्या प्रार्थना में रेडियो पर बिड़ला भवन से बहुत द्रावक और जोरदार अपील की थी। जो मुसलमान भाई सांप्रदायिकता से दूर और राष्ट्रीय भावना के पक्ष में रहे हैं, जो अपने आप को भारत के राष्ट्र का अंग समझते हैं, इस देश को अपनी मातृभूमि मानते हैं, उन्हें अपनी मातृभूमि की गोद से धकेल कर निकाल देना भयंकर अन्याय है। कनक ने अपने विचारों को स्वतंत्रता से प्रकट कर पाने का अवसर न देख और लिखने का कोई आर्थिक लाभ भी न देखकर सप्ताह भर से कुछ नहीं लिखा था, परंतु गांधी जी की इस अपील के समर्थन और अन्याय के विरोध के लिए वह बेचैन हो उठी। दो दिन में भी मन शांत न हुआ तो उसने एक छोटा सा लेख लिख डाला। उसका तर्क था, यदि मातृभूमि से निकाल दिया जाना हम पर अन्याय था तो भारत न छोड़ना चाहने वाले मुसलमानों को भारत से निकाल देना भी अन्याय है। अन्याय का अनुकरण करना अन्याय का समर्थन करना ही है। उसे विश्वास था कि मानवता और न्याय के नाते इस लेख को असीर अवश्य ही छाप देंगे। असीर दोपहर बाद तीन से छः तक दफ्तर में अवश्य रहते थे। कनक उसी समय गई। असीर ने उसके इतने दिन न आने के लिए उपालंब दिया। चाय मंगवाई, दो चार मजाक किए और फिर कनक का लेख पढ़ा। असीर का चेहरा गंभीर हो गया। लोगों का अपनी मातृभूमियों से बिछड़ना पाकिस्तान के सिद्धांत का परिणाम नहीं है? असीर ने पूछा। लेकिन दिल्ली या भारत में शेष रह गए मुसलमानों ने तो हमें लाहौर से नहीं निकाला। दो जातियों के सिद्धांत में विश्वास करने वाले तो स्वयं चले गए हैं। यह लोग दूसरों के अपराधों का दंड क्यों भोगें? कनक ने भी प्रश्न किया।
हमारे प्रति इस शत्रुता और अन्याय का कारण इस्लाम का विश्वास है। इस्लाम को मानने वाले हमारे शत्रु बन गए हैं। क्या इनका इस्लाम कोई दूसरा इस्लाम है? असीर ने कनक को निरुत्तर कर देने के लिए पूछा। नहीं, शत्रुता के कारण आर्थिक थे, कनक ने कहा। छोड़ो ना इस बात को, असीर ने बात समाप्त कर दी। आज क्लब चलो, तुम उस दिन के बाद गई ही नहीं। इच्छा नहीं, बहुत देर हो जाती है। मिस्टर सिन्हा तुम्हारे बारे में दो बार पूछ चुके हैं। सूचना विभाग के पम्पलेट लिखने का काम देना उसी के हाथ में है। दो ढाई सौ मिल जाता है। अगर उससे कोई सहायता लेनी है तो मिलना ही चाहिए। आज नहीं जा सकूंगी। कनक अपना क्रोध वश में नहीं कर पा रही थी। कनक घर लौट रही थी। सिल वाली गली के मोड़ से ही देखा कि उसके मकान के सामने बहुत भारी भीड़ थी। लोग उत्तेजित होकर बहुत ऊंचा बोल रहे थे। पंडित जी की आतंकित चिल्लाहट भी सुनाई दी। कनक डर गई। क्या बेघर बार लोगों की भीड़ स्थान के लिए फिर उनके मकान पर टूट पड़ी? वह इतनी भीड़ को कैसे लांघ सकेगी? क्या करे? समीप आने पर पंडित जी का भराया हुआ ऊंचा स्वर सुनाई दिया, मेरे पास इनके हाथ का लिखा कागज मौजूद है। भीड़ में से किसी ने पंजाबी में कहा, तुम परवाह ना करो, देखेंगे तुम्हें यहाँ से कौन निकालता है। दूसरे ने उत्तेजना में गाली दी, को काट कर टुकड़े कर देंगे, ये गांधी हमारा बेड़ा गर्क करेगा, हमारा सब कुछ छिनवा दिया, अब दिल्ली पर भी उनका कब्जा करवाएगा, तुम परवाह न करो। एक पड़ोसी बोला, इस मामले में पुलिस कर ही क्या सकती है? गांधी के कहने से पुलिस मुसलमानों की बेजा तरफदारी कर रही है। यह फौजदारी का मामला तो है नहीं, यह तो दीवानी का मामला है। वह अदालत में दरख्वास्त दें, देख लेंगे गांधी क्या कर लेगा। कनक ने सांत्वना पाई कि भीड़ पंडित जी से लड़ नहीं रही, उनका समर्थन कर रही थी। कनक को देखकर भीड़ ने मार्ग दे दिया। पंडित जी बहुत क्षुब्ध थे। उन्होंने बताया कि सैयद पाकिस्तान से लौट आया है। आया तो अपने घर की औरतों और थाने से पुलिस साथ लेकर आया था कि उसका मकान उसे दिलवा दिया जाए। मैंने उसके साथ धोखा किया है। ग्वाल मंडी में हमारा कोई मकान है ही नहीं। मैंने उससे कहा, मैंने जो कागज़ तुम्हें दिए थे वे दिखाओ तो झूठ बोल गया कि मैंने उसे कागज़ दिए ही नहीं, लेकिन मेरे पास तो उसके दिए और लिखे कागज़ मौजूद हैं। बजरंग गवाह है। बेईमान झूठ बोल गया। यह कागज़ तो हम यहाँ छोड़ गए थे, आपने बक्से तोड़कर निकाल लिए हैं। मैंने उसके दस्तखत दिखा दिए तो कहने लगा सब जाली है। पंडित जी बहुत देर तक शोभ में बोलते रहे।
कनक को सैयद की ऐसी हरकत पर बहुत क्रोध आ गया। गांधी जी के प्रार्थना के समय के भाषण और वक्तव्य पत्रों में नियमित रूप से छपते थे। पंडित जी उनकी बात को देश की कॉन्सेंस, न्याय बुद्धि की पुकार मानते थे और गांधी जी के वक्तव्यों को ध्यान से पढ़ते थे। तीसरे दिन पंडित जी प्रातः ही अखबार देखकर विस्मित रह गए। पंडित जी ने कनक और कंचन को अखबार दिया। बेटा देखो, यह जरा पढ़कर सुनाना। इस सैयद ने झूठ और फरेब की इंतहा कर दी। कंचन ने खबर पढ़कर सुनाई। कनक कमरे साफ करना छोड़कर सुनने के लिए आ गई थी। गांधी जी का वक्तव्य था, इस देश को भय से छोड़ जाने वाले मुसलमानों को भारत सरकार ने आश्वासन दिया है कि वे लोग चाहें तो लौटकर अपने मकानों में बस सकते हैं। सरकार उनकी और उनके जान माल की रक्षा के लिए जिम्मेदार होगी। कल दिल्ली के एक बहुत सज्जन नेशनलिस्ट मुसलमान अपने परिवार की पर्दापोश स्त्रियों के साथ बहुत ही परेशान हालत में मेरे पास आए थे। यह मुसलमान सज्जन पुराने राष्ट्रवादी हैं। आतंक के कारण मातृभूमि को छोड़कर चले गए थे। वे भारत सरकार के आश्वासन पर भारत सरकार की प्रजा बनकर अपनी जन्मभूमि में रहने के लिए लौटकर आए हैं। कल दुर्रानी गली में अपने मकान पर वापस पहुँचे तो उन्होंने अपने मकान पर लाहौर से आए हिंदुओं का कब्जा पाया। इस सज्जन की अनुपस्थिति में उनके मकान का ताला तोड़कर उस पर कब्जा कर लिया गया है। इस सज्जन ने फैज बाजार के थाने में न्याय और सहायता के लिए फरियाद की। मुसलमान सज्जन पुलिस साथ लेकर मकान पर गए थे, परंतु हिंदुओं की भीड़ ने पुलिस को उचित कार्रवाई नहीं करने दी। किसी भी सरकार के लिए यह बहुत शर्म की बात है कि नागरिकों को उनका न्यायोचित अधिकार न मिले, नागरिकों के जान माल की रक्षा न की जा सके। मैं सरकार से जोरदार अपील करता हूँ कि न्याय की रक्षा में जो भी विरोध और अड़चने आए उनका सामना किया जाए। गैर जिम्मेदार भीड़ के प्रदर्शन से डर जाना सरकार के लिए शर्म की बात है। सरकार का फर्ज है कि दुर्रानी गली का मकान उसके मालिक को जरूर मिले। कानून व्यवस्था और न्याय की रक्षा के लिए यदि सरकार को कड़े से कड़ा कदम उठाना पड़ता है तो भी झिझकना उचित नहीं है। पंडित जी को सैयद के फरेब पर बहुत क्रोध आया। इस बात पर भी क्रोध आया कि गांधी जी ने दोनों पक्षों की बात सुने बिना ऐसा वक्तव्य दे दिया। वे बिड़ला भवन जाकर गांधी जी को मकान की बिक्री के कागज़ दिखाने को तैयार हो गए। कनक और कंचन दोनों पंडित जी के साथ जाने के लिए तैयार थी। पंडित जी गांधी जी से मिल सकने के लिए उनके सेक्रेटरी से फ़ोन कर समय निश्चित करने के लिए फैज बाजार की ओर गए तो दुर्रानी गली और सिलवाली गली में सैयद की चालबाजी की बात लोगों को बताते गए।
पंडित जी ने 25 मिनट में तीन बार बिड़ला भवन में फ़ोन किया। उत्तर मिला, गांधी जी के सेक्रेटरी गांधी जी के समीप पत्र व्यवहार के काम में व्यस्त हैं। घंटे भर पश्चात बात हो सकेगी। पंडित जी कुछ समय बाद फ़ोन करने के विचार से लौट रहे थे तो उन्हें पता लगा कि Hindi उर्दू पत्रों में भी गांधी जी का वक्तव्य छपा था और गांधी जी के ऐसे वक्तव्य और शरणार्थियों के प्रति उनकी क्रूरता के लिए खेद भी प्रकट किया गया था। साढ़े आठ नौ बजे शरणार्थी कौतूहल से दुर्रानी गली में जमा होने लगे। दस बजे तक दो ढाई सौ की भीड़ हो गई। लोगों को वास्तविक स्थिति बताते बताते पंडित का गला सूखने लगा। कनक कंचन सब काम छोड़कर कौतूहल में भीतर चली आई स्त्रियों को उत्तर दे रही थी। माँ सहानुभूति में इकट्ठी हो जाने वाली भीड़ से भी घबराने लगी। लड़कियों ने माँ का साहस रखने के लिए कहकर दृढ़ निश्चय प्रकट किया, हम गांधी जी को सब कुछ बताएंगी, उससे पहले पुलिस आएगी तो हम यहाँ सत्याग्रह करेंगी। पुलिस हमें खरीदे हुए मकान से कैसे निकाल सकती है? उत्तेजित भीड़ क्रोध में ललकार रही थी। हम देखेंगे गांधी और कांग्रेसी सरकार बसे हुए हिंदुओं को कैसे निकालती है। एक को निकाला तो फिर सबको निकालेंगे। हमारे मकान हमें कौन दिलाएगा? भीड़ और भीड़ की उत्तेजना बढ़ती ही जा रही थी। ग्यारह बजे पंडित जी दूसरी बार बिड़ला भवन में फ़ोन करने के लिए जाना चाहते थे, परंतु भीड़ के कारण गली से निकलना कठिन हो गया था। कुछ ही कदम जा पाए थे कि सुना, लाठी पुलिस आ रही है, बंदूक वाले सिपाही भी हैं। पंडित जी का हृदय धड़कने लगा। वे अपने मकान के दरवाजे पर लौट आए। बहुत जोर से नारे लगने लगे, मकानों से नहीं हटेंगे, कांग्रेस सरकार मुर्दाबाद, गांधी मुर्दाबाद। भीड़ ने गली के मुहाने पर पुलिस का रास्ता रोक लिया था। पंडित जी, कनक, कंचन बहुत आतंक में थे, जाने क्या होने वाला है। वे अपने अधिकार के लिए जूझ जाने के लिए तैयार थे। उनके कलेजे धड़क रहे थे। नारों की गूंज और उत्तेजना से जान पड़ रहा था कि भीड़ बढ़ रही है। इस सबसे उन्हें संकोच और घबराहट हो रही थी, परंतु अपना मकान छोड़कर भी नहीं जा सकते थे। सहसा बंदूकों के दगने की गूंज सुनाई दी। पंडित जी सिर पकड़कर ड्योढ़ी में पड़ी खाट पर बैठ गए। उनकी आंखों में आंसू आ गए। हमारे लिए इस तरह खून बहेगा, बेटा जाने दो। उन्होंने समीप खड़ी कंचन और कनक को संबोधन किया। उसे जो मंजूर हो, हमारी ही कुर्बानी की ज़रूरत है तो हो जाने दो, रहने दो, मकान छोड़ दो।
कंचन ने विरोध किया, क्यों पिताजी, हम कहाँ जाएंगे? हमारे जाने का सवाल नहीं है। कनक ने क्रोध में बहन को टोक दिया। हम सच्चाई के लिए लड़ रहे हैं, मरना है तो दूसरे क्यों मरें? मैं आगे आती हूँ। कनक भीड़ की तरफ लपक कर रास्ता मांगने लगी। हटिए, जरा हटिए, मुझे रास्ता दीजिए। बेटा, बेटा, नहीं बेटा, पंडित जी ने कनक के पीछे जाकर पुकारा। तुम ठहरो, तुम ठहरो, मैं बात। भीड़ ने उन्हें रास्ता न देकर धमका दिया। तुम अपने घर में बैठो, चाहे हजार आदमी मर जाएं, कोई मकान खाली नहीं होगा। कांग्रेस सरकार मुर्दाबाद, गांधी मुर्दाबाद, नेहरू मुर्दाबाद। नारे और भी जोर और ललकार से लगने लगे। पंडित जी का हृदय धड़क रहा था, जाने क्या होगा। हम लोग गांधी जी के सामने बैठकर अनशन से प्राण दे देंगे। कनक क्रोध में फुंकार कर कह रही थी। पंडित जी पुकार पुकार कर पूछ रहे थे, गोली किसी को लगी तो नहीं, किसी को चोट तो नहीं आई? कोई परवाह नहीं, हम मर जाएंगे, हमारा खून गांधी नेहरू के सिर होगा। भीड़ ने उन्हें चुप करा दिया। आधे घंटे बाद नारे बंद हो गए, भीड़ छटने लगी। लोगों ने पुलिस से लाठियां छीनने का प्रयत्न किया था। पुलिस ने भीड़ को आतंकित करने के लिए हवा में गोली चलाई थी। पंडित जी ने अनुमान कर लिया कि पुलिस इस समय परिस्थिति बिगड़ जाने के विचार से हट गई है, परंतु गांधी जी के दबाव के कारण सैयद की सहायता के लिए उनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई जरूर की जाएगी। उन्होंने नैयर को कानूनी परामर्श के लिए तार देकर बुला लिया। गांधी जी से भेंट में अनेक अड़चनें थी। पंडित जी ने गांधी जी को पूरा वृत्तांत प्रमाण सहित लिखकर भेज दिया। सैयद के पक्ष में गांधी जी के वक्तव्य और उसके कारण अपने द्वार पर हो गए भयंकर कांड से कनक क्षुब्ध और मूढ़ सी हो गई थी। मन ही मन संकोच अनुभव कर रही थी कि असीर के सामने क्या कहेगी। एक ही उपाय था, वह राजनीति और सिद्धांत के विषय में मौन रहकर जीविका के लिए ही कुछ करे। लखनऊ में अवसर था, परंतु पिताजी मान नहीं रहे थे। आशंका थी जीजा भी पिताजी का ही अनुमोदन करेंगे। दिल्ली में सिन्हा द्वारा सूचना विभाग से कुछ काम मिल सकने की ही आशा थी। असीर ने कनक को इतने दिन अदृश्य रहने के लिए उपालंब दिया तो कनक को बताना ही पड़ा कि दुर्रानी गली वाला कांड उसी के मकान पर हुआ था। देख ली तुमने नेशनलिस्ट मुसलमानों की हकीकत? असीर ने पूछा। कनक इस ताने के लिए पहले से तैयार थी। उत्तर दिया, ऐसे लोग किस संप्रदाय, बिरादरी या श्रेणी में नहीं होते। हमने मकान खरीदा है, लेकिन हमारी गली के सब मकानों पर तो ज़बरदस्ती ही कब्जा किया गया है।
गांधी पंजाब से हिंदुओं का निकाला जाना नहीं रोक सका तो उसे यहाँ हिंदुओं के गले पर छुरी फेरने का क्या हक है? क्या एक नेशनलिस्ट मुसलमान का महत्व बहावलपुर में भूख से तड़पते पचास हजार हिंदुओं से भी अधिक है? यह देख लो। असीर ने उस दिन का ट्रिब्यून कनक के सामने रख दिया। समाचार था, बहावलपुर में पचास हजार हिंदुओं को जबरदस्ती निकालकर कैंपों में भर दिया गया है। उन्हें प्रति दूसरे दिन केवल दो रोटियां दी जा रही हैं। जल भी पर्याप्त नहीं है। एक सौ से अधिक व्यक्ति भूख से मर चुके हैं। कनक चुप रह गई। कुछ पल मौन रहकर उसने याद दिलाया, आपने सिन्हा साहब के यहाँ चलने के लिए कहा था। जी हाँ, तुमने तो उल्टा हमारा मजाक बनवा दिया। सिन्हा कह रहा था, मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त। वह कई बार जनाब के लिए पूछ चुका है, तुम आई ही नहीं। खैर आज ही चलो, मुझे आज उसके मकान पर जाना है। छः बज रहे हैं, सात सवा सात चलेंगे। तुम तब तक ये अखबार देखो। संध्या का झुटपुटा सा हो गया था। सड़कों पर बिजलियां जल गई थी, परंतु अभी उनका प्रकाश अनावश्यक जान पड़ रहा था। असीर की मोटर सदर बाजार की भीड़ में से पैंतरे काटती हुई नई दिल्ली की भव्य सड़कों पर पहुंच गई। गोल डाक खाने का चक्कर लगाकर मोटर दोनों ओर हरी बाड़ों से बंधी पतली सड़क पर एक छोटे बंगले में चली गई। असीर ने बरामदे में लगा घंटी का बटन दबाया। नौकर ने झांक कर देखा और आगंतुक का नाम पूछकर चला गया। असीर और कनक बरामदे में पड़ी बेंत की हल्की कुर्सियों पर बैठ गए। तीन चार मिनट में सिन्हा साहब अचकन के बटन बंद करते हुए बाहर आए। उन्होंने कनक को देखकर उल्लासपूर्ण विस्मय से स्वागत किया। सिन्हा साहब, अचकन आप पर गजब की जच रही है। असीर सिन्हा की पोशाक की भव्यता पर मुग्ध हो गया। भाई क्या करें, सेक्रेटरिएट में सभी लोग सिला रहे हैं ना, यथा राजा तथा प्रजा। प्राइम मिनिस्टर को अचकन पसंद है तो एक बनवाना पड़ेगा ना। लेकिन आपके बदन पर गजब की जच रही है। आपका क्या ख्याल है? असीर ने कनक की ओर देखा। जी हाँ, बहुत फिट आई है। कनक को समर्थन करना पड़ा। ए झिंगुर, देखो ना, चाहे तो ले आओ। सिन्हा ने दरवाजे की ओर गर्दन घुमाकर झिंगुर को पुकार लिया। ना ना ना, पूछिए कनक जी से, हम लोग बस पीकर ही आए हैं, आपने शायद नहीं पी, असीर बोले। असीर और सिन्हा साहब में कुछ बातें हुई। आपने फरमाया था, अभी तक नहीं मिला। असीर स्वर को दबाकर बोल रहे थे। कनक ने उधर से ध्यान हटा लिया। हो जाएगा, कल मैनेजर को भेज दूं? क्या ज़रूरत है, हम नोट लिख चुके हैं। हाँ कनक जी, आप कहिए न, how the world goes with you? Splendid.
कनक को सिन्हा का उच्चारण कुछ विचित्र सा लगा। पहले दिन क्लब में भी ध्यान गया था। अंग्रेजी बोलता था दूसरे लोगों की ही तरह, परंतु Hindi बोलते समय उच्चारण में कुछ अटक आ जाती थी। अंतिम स्वर खिंच जाता था। असीर ने बता दिया, दुर्रानी गली के कांड में कनक के परिवार का ही बलिदान हो रहा था, बेचारे बच गए। कनक संकोच में चुप रही। सिन्हा ने गांधी जी पर क्रोध प्रकट कर कनक की पूरी सहायता करना अपना कर्तव्य बताया। असीर ने प्रस्ताव किया, कहिए तो जरा क्लब में रौनक देखी जाए या किसी और स्थान पर कुछ देर बैठा जाए। सिन्हा का मन क्लब की भीड़ में जाने को नहीं था। असीर ने गाड़ी कनाट प्लेस में लाकर खड़ी कर दी। कनक, असीर और सिन्हा के साथ गोल चक्कर में बनी दुकानों के बरामदे में से चौड़ा जीना चढ़कर ऊपर गई। उस रेस्तरां में वह एक बार अनिल कपूर, नैयर और कंचन के साथ आ चुकी थी। जरा झिझकी। घर से चलते समय ऐसी जगह या क्लब जाने का ख्याल होता तो दूसरे कपड़े पहन कर आती। रेस्तरां के हाल में काफ़ी लोग थे। बैंड पर पश्चिमी संगीत चल रहा था। सिन्हा की इच्छा जरा अलग से बैठने की थी। बहरे ने एक खाली केबिन का दरवाज़ा खोल दिया। कनक को पहले प्रवेश करना पड़ा। वह बीच में लगी मेज के दाएं बाएं लकड़ी की दीवारों के साथ बने कोचों से आगे बढ़कर दीवार के साथ लगी कुर्सी पर बैठ गई। असीर उसके दाएं कोच पर और सिन्हा बाएं पर बैठ गए। क्या मंगाया जाए? असीर ने सिन्हा से प्रश्न किया। जो कनक जी कहें, आप बताइए न, सिन्हा ने कनक से पूछा। मुझे तो किसी चीज़ की इच्छा नहीं है, चाय पीकर आई हूँ। पाइनएप्पल जूस ले लूँगी। वाह, ये क्या, आप गिमलेट लीजिए ना, जिन विद लाइम जूस। कनक ने अनिच्छा प्रकट की। सिन्हा ने आग्रह किया, ये क्या वहम है, एक दिन हमारा भी तो कहना मानिए ना। टेस्ट करके देखिएगा तब तो मालूम होगा, अच्छा नहीं लगे तो छोड़ दीजिएगा। वहम शब्द कनक को पसंद नहीं था। वह सावधान रहकर आजमा लेने के लिए तैयार हो गई। असीर और सिन्हा ने विस्की मंगा ली। कनक ने झिझकते झिझकते गिमलेट चखा। स्वाद तीखा, खट्टा मीठा, विचित्र सा था, पर बुरा न कह सकी, अच्छा ही कहना पड़ा। कौतूहल में उसने दो घूंट ले लिए। असीर और सिन्हा आपस में बात कर रहे थे। सिन्हा ने बीच में कनक से अंग्रेजी में पूछ लिया, कहिए क्या कुछ असुविधाजनक लगा? नहीं तो स्वाद तो बुरा नहीं है। तो फिर समाप्त कीजिए, दूसरा राउंड हो। आप लीजिए, मेरे लिए पर्याप्त है। सिन्हा और असीर के बार बार कहने पर कनक ने प्याली समाप्त कर दी। कनक ने बार बार इनकार किया, परंतु बैरा ट्रे में दो विस्की और गिमलेट ले आया।
कनक को शरीर में सूक्ष्म सी गमगमाहट और कुछ विचित्र सी अनुभूति हुई। दूसरी प्याली से पहला घूंट लेने के दो तीन मिनट बाद पलकों में तनाव और सिर हल्का सा हो गया। उसने और घूंट न लेने का निश्चय कर लिया। जान पड़ा अच्छा नहीं किया। सिन्हा के आग्रह करने पर भी उसने और न लिया। क्या कुछ अनुभव हो रहा है? सिन्हा ने मुस्कुराकर पूछा। लगता तो है, कनक ने हंसी से उत्तर दिया और सोचा, हंसने की क्या बात थी, असुविधा हो रही है, नहीं तो कनक गंभीर हो गई। तो लीजिए, हमारे कहने से लीजिए ना, अच्छा लगेगा। सिन्हा ने कनक का घुटना छूकर आत्मीयता से आग्रह किया। कनक ने घुटना पीछे खींच लिया और इनकार के लिए क्षमा मांग ली। इतना सा ले भी लीजिए ना, हम कहते हैं, आखिर कितनी खुशामद कराइएगा। सिन्हा ने कनक के घुटने पर पूरा हाथ दबा दिया। मेज धक्के से हिल गई। असीर का गिलास गिर पड़ा। कनक झटके से खड़ी हो गई थी। माथे पर तेवर आ गए। व्हाट इज़ दिस? मुझे जाने दीजिए। नॉनसेंस, ये क्या मजाक है? असीर ने क्रोध से कनक को धमकाया। कनक ने क्रोध में होंठ काट लिए। मैं जाऊंगी, मुझे जाने दीजिए। उसके नथुने कांप रहे थे। सिन्हा और असीर की आंखें मिली। असीर ने कनक को बैठकर शांति से सुनने के लिए कहा। कनक ने बैठने से इनकार कर दिया। असीर ने अपने स्थान से उठकर उसे मार्ग दे दिया और सिन्हा से बोला, अच्छा मैं इसे दरवाजे तक छोड़ आऊँ। कनक रेस्तरां के जीने से बरामदे में उतरी तो नीचे प्रकाश के कारण आंखें चौंधिया रही थी। भीड़ की ठेलम ठेल कनाट प्लेस में वह कभी अकेली नहीं आई थी। अपनी मूर्खता के प्रति क्रोध था। सिर व्यवस्था और जिन के प्रभाव में चकरा रहा था। उसे फैज बाजार से गुजरने वाली बसों के नंबर याद थे, परंतु कनाट प्लेस में वह किस स्थान पर मिलेगी सो नहीं जानती थी। किसी से पूछ सकने योग्य अवस्था नहीं थी। टैक्सी चाहिए? कनक के सामने एक सवारी से पैसे लेते हुए ड्राइवर ने पूछ लिया। कनक को सहारा मिल गया। वह टैक्सी में बैठ गई। रक्षा का सांस लिया। ड्राइवर ने टैक्सी को सड़क पर करते हुए पूछा, कहाँ चलना होगा? फैज बाजार, कनक ने उत्तर दिया तो दूसरी घबराहट अनुभव हुई। याद आया, बटुए में केवल दस ही आने थे। अब क्या करेगी? गहरा सांस लिया। क्या हालत हो गई है? दस बीस रुपये तो वह कुछ समझती ही न थी। क्या करेगी? कनक के कहने से ड्राइवर ने फैज बाजार में डाकखाने के समीप गाड़ी को मोड़कर सैयद रोड पर खड़ी कर दिया। ड्राइवर ने मीटर देखकर बताया, एक रुपया दो आने। भाई, मुझे याद नहीं रहा था, बटुए में रुपए खत्म हो गए हैं। तुम दो मिनट यहाँ ठहरो, अभी लाकर देती हूँ, कनक ने लाचारी में कहा। वाह वाह, ड्राइवर बहुत जोर से बोल पड़ा। इतना बड़ा बटुआ, बीच में पोल, मैं यहाँ खड़ा रहूँ। हमारे तो मिनट मिनट की कीमत है, पहले क्यों नहीं देखा था?
जितनी देर मुझे लौटने में लगेगी उसके भी दाम दे दूंगी। मेरी गलती है, मान रही हूँ। हमें क्या चराती हो, हम भी दिल्ली में ही रहते हैं। लौट कर न आओ तो मैं सुबह तक खड़ा रहूँ? ड्राइवर और भी जोर से बोला। विश्वास न हो तो मेरे साथ मकान के दरवाजे तक चले चलो। कनक अपमान अनुभव कर रही थी पर विवश थी। ड्राइवर और उत्तेजित हो गया। उसने समीप दुकान वाले को सुनाकर शिकायत की, यह देख लो जेंटलमैन लेडियों के तमाशे, डाकिए के थैले जैसे बटुए उठाए फिरती हैं, बीच में अठारह आने नहीं हैं, टैक्सी का शौक है। गली के मुहाने की दुकान वाला नसीब राय क्या है क्या है कहता हुआ आगे बढ़ाया था। कनक अपमान और लाज से गड़ी जा रही थी। उसने सफाई दी, मैं दाम देने से इनकार नहीं कर रही हूँ, मुझे ख्याल नहीं रहा था कि बटुए में पैसे खत्म हो गए हैं। मैं अभी ला कर देती हूँ, इसे रुकने के दाम भी दे दूँगी। इसे विश्वास न हो तो मेरे साथ चला चले। नसीब राय ने ड्राइवर को डांट दिया, भले आदमी, आदमी देखकर बात किया करो। वह कनक को और पंडित जी को भी जानता था। आदमी भी नहीं पहचानते। बेचारी शरीफ लड़की से कैसे बोल रहे हो? अपने दाम लो और दफा हो। कितना दाम है बोलो। जा बीबी बेटी अपने घर जा, पैसे आ जाएंगे। नसीब राय ने कनक को चले जाने के लिए कह दिया। कनक ने सिल वाली गली में जाते हुए अपने आप को संभाला कि उसकी घबराहट और दुर्दशा से पिताजी परेशान न हो जाएं। जाते ही पुकार बैठी, पिताजी मुझे पैसे दीजिए, आज मैं बहुत परेशान हो गई। क्यों, क्या हुआ बेटा? पंडित जी ने पूछा। तीस हजारी में जल्दी से गलत बस पर बैठ गई थी, सदर पहुंच गई। वहां से बस कंडक्टर ने बताया कनाट प्लेस की बस पकड़ लो, वहां से फैज बाजार की बस मिलेगी। कनाट प्लेस पहुंची तो बटुए में पैसे ही नहीं रहे। मैं टैक्सी लेकर आई हूँ, गली के मोड़ पर दुकानदार से पैसे लेकर दे दिए हैं। अठारह आने दीजिए, उसे दे आऊँ। पंडित जी ने आश्वासन दिया, नसीब राय होगा, तुम बैठो, मैं कल उसे दे दूंगा। कनक नहीं चाहती थी कि नसीब राय ड्राइवर की गुस्ताखी की बात पिताजी से कहे। उसने उसी समय पैसे लिए और कंची को साथ लेकर नसीब राय को दे आई। नैयर दो दिन बाद आ गया। पिताजी ने उसे सैयद के मकान के परिवर्तन और क्रय विक्रय के कागज़ दिखाए। नैयर ने नैनीताल से आने पर भी उन कागज़ों को देखा था। उसने कहा, सब ठीक है, पर इसमें गवाहों के दस्तखत नहीं है। पंडित जी ने विश्वास योग्य आदमी जवाहर सिंह और गुरुदित्तामल को बुलाकर स्थिति समझाई। उन लोगों ने आग्रहपूर्वक अपने दस्तखत करके 8 सितंबर उन्नीस सौ उनचास की तारीख डाल दी। कनक ने जीजा से सरदार के मालिक असीर के सैद्धांतिक मतभेद का जिक्र किया। उसे दिल्ली के पत्र जगत से कोई आशा नहीं है। वह लखनऊ में मिलते अवसर से लाभ उठा सकने के लिए वहां जाना चाहती है।
नैयर कनक से सहमत नहीं हुआ। उसने कहा, तुम्हारे विचार जो हों, व्यवसाय अपनाना है तो व्यवसाय के प्रति कर्तव्य निभाओ, वह भी तो एक कर्तव्य है। हम केवल वही मुकदमा तो नहीं लेते जिनसे हमें सहानुभूति होती है। मुकदमा ले लेते हैं, जैसा भी हो उसे ईमानदारी से निभाते हैं। कनक ने स्वीकार किया, जी हाँ, आप तो स्वयं ही कहते हैं आप ईमानदारी से बेईमानी करते हैं। मैं जीविका के लिए अन्याय का समर्थन नहीं कर सकती। इसका तो मतलब है आवश्यकता पड़ने पर चोरी भी कर लूँ। ऐसे भी तो लोग हैं जो न्याय के लिए जीविका को ठोकर मार सकते हैं। उसका इशारा पुरी की ओर था। ऐसा करना चाहती हो तो तुम पहले गांधी बन जाओ कि लोग तुम्हारे विचारों को तुम्हारे व्यक्तित्व के कारण मान लें। जानती हो, जीविका को ठोकर मारने वालों को जीविका की ठोकर लगने के भी उदाहरण मिल सकते हैं। नैयर ने कनक की कड़ी बात का कड़ा उत्तर देकर तुरंत बात बदली। खैर, जो हुआ मैं तो समझता हूँ असीर तुम्हें सहायता दे रहा है तो तुम्हें लाभ उठाना चाहिए। अब वहाँ कुछ नहीं हो सकेगा, बहुत घृणित आदमी है, मैं उसके यहाँ नहीं जाऊँगी। कनक ने सिर झुकाए कहा और नैयर को गत संध्या की घटना सुना दी। नैयर ने घटना के लिए कनक को ही दोष दिया। तुमने ड्रिंक लिया क्यों? मुझे तुमसे ऐसी आशा नहीं थी। तुमने खुद छिछोरापन किया। क्या छिछोरापन किया? आप ड्रिंक नहीं ले लेते? आपने मुझे स्वयं कई बार कहा थोड़ा ले लो, कोई हर्ज नहीं है। बहन जी को कई बार दिया। हर बात के लिए अवसर और स्थिति होती है, आदमी और संगति देखी जाती है। अच्छा, मेरी गलती सही, लेकिन मैंने अनुचित व्यवहार तो नहीं किया। अब मैं असिर के साथ कभी नहीं जा सकती। अगर लखनऊ में भी कोई घटना हो गई तो? क्यों हो जाएगी? हो भी जाएगी तो जैसे यहाँ मैंने संभाल लिया वहाँ नहीं संभाल सकती। आप पिताजी से कह दीजिए मुझे बक्स में बंद करके रख दें। कनक रो पड़ी। नैयर को उसी की बात मान लेनी पड़ी।